A very good afternoon to all my dear students. नमस्कार, जय हिंद। मैं चंदन रोशन एक बार फिर आप लोगों के सामने अवेलेबल हूं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को लेकर के, जिसमें मैं डिस्कस करने जा रहा हूं ancient history के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को, जो आपके डिफेंस एग्जामिनेशन और प्रिपरेशन के लिए बहुत ज्यादा एसेंशियल है और बहुत ज्यादा जरूरी है। तो मैं एक बार चाहता हूं कि जितने बच्चे लाइव हैं सेशन पे, एक बार फटाफट आप लोग Class को शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, और जितने बच्चे लाइव आ चुके हैं एक बार मुझे रिप्लाई करें ताकि मैं आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को स्टार्ट कर सकूं। A very good afternoon to all my dear students, cadets, जितने भी मेरे नौजवान साथी हैं, इन सबों का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन में। और मैं चाहता हूं कि आप लोग फटाफट आज के इस Class को ज्वाइन करो ताकि मैं आज के इस सेशन को पॉजिटिव नोट्स पे स्टार्ट कर सकूं। Everybody please do join the session as quickly as possible. आप जितनी जल्दी ज्वाइन करेंगे सेशन को, मैं उतनी जल्दी क्वेश्चंस को स्टार्ट कर पाऊंगा आपके साथ। और मैं इस बात की आशा करता हूं कि आप सब लोग अपने परिवार वालों के साथ बिल्कुल सुरक्षित होंगे। आपको पता है कि ये सिचुएशन बहुत डेंस्ड है, बहुत ख़राब है और बाहर के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, तो कोशिश कीजिए जितना ज़्यादा संभव हो आप अपने परिवारजनों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ घर में बने रहे और अपना बहुत अच्छे से आप लोग ख्याल रखिए। ये जरूरी है अभी के टाइम में, ठीक है। Family support is most important at this point of time. चलिए तो शुरू करते हैं हम लोग आज के इस धमाकेदार सेशन को। एक बार फटाफट सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो परिवर्तन 2.0 है, इसमें आपको ध्यान रखना है कि 70 प्लस कोर्सेज आपको ऑफर की जा रही है एक साथ के, एक साल के वैलिडिटी के साथ। इन कोर्सेज को अगर आपको सब्सक्राइब करना है, इन कोर्सेज को अवेल करने के लिए आप आज ही Exampur के ऑफिशियल वेबसाइट को और, अ, मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर पे। और साथ ही साथ अगर इन एग्जाम्स के बारे में कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो आप डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं nine eight seven three triple one double five two पे, और हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं eight double four eight double one six two four five पे। साथ ही साथ जो परिवर्तन 2.0 है, इसमें ये जो 70 प्लस कोर्सेज हम आपको दे रहे हैं, इसमें डिफेंस के सभी एग्जाम्स को कवर किया गया है। NDA, AFCAT, air force X Y group, CAPF, navy SSR, navy double A, CDS, navy MR और साथ में यूपीएसआई, रेलवे, एसएससी, बैंकिंग, टीटी और अदर स्टेट एग्जाम्स को भी कवर किया जा रहा है। चलिए अब शुरू करते हैं आज के इस सेशन को। तो सबसे पहले मैं डिस्कस करने वाला हूं आप लोगों के साथ यहां पे पहले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से। अगर आप सब लोग लाइव आ चुके हो तो एक बार फटाफट मुझे रिप्लाई करें ताकि आज के इस सेशन को मैं पॉजिटिव नोट्स पे स्टार्ट कर सकूं। चलिए सबसे पहला सवाल आज का यह है, the first human colonisation of the Ganga plains happened during the which age. Ganga मैदान का पहला मानव उपनिवेश इनमें से किस युग में हुआ था? पहला ऑप्शन दिया गया है आपको मेसोलिथिक एज, ठीक है ना, जिसको हम बोलते हैं मध्य पाषाण काल, नियोलिथिक एज नव पाषाण काल, चैल्कोलिथिक एज जिसको हम लोग कॉपर एज भी, ताम्र युग भी कहते हैं, और सबसे लास्ट ऑप्शन है आपका पैलियोलिथिक एज यानी कि पूरन पाषाण काल। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि जो पहला ह्यूमन कॉलोनाइजेशन हुआ, गंगा मैदान का पहला मानव उपनिवेश जो है, ये इनमें से किस युग में किया गया था? This is the question for you, this is the, ये आज का पहला सवाल है आपके इसमें। जितने लोग लाइव आ चुके हैं फटाफट एक बार सेशन को आप लोग लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। जितने भी लोग लाइव आ चुके हैं प्लीज सेशन को आप लोग शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि मैक्सिमम लोग जो हैं इस सेशन को पॉजिटिव नोट्स पे अटेंड कर सकें। चलिए, तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, तो आप क्या बताओगे? मेसोलिथिक एज यानी कि मध्य पाषाण काल। और ये जो मेसोलिथिक एज है, मध्य पाषाण काल, तो आपको ध्यान रखना ये स्टोन एज है, ये सब पाषाण युग है। इसको पाषाण काल इसलिए कहा गया कि यहाँ पे जो प्रिमिटिव लोग थे ये ज्यादातर आप कहोगे स्टोन टूल्स का यूज करते थे अपने लाइवलीहुड को क्या करने के लिए, सस्टेन करने के लिए। इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, rock paintings of the Mesolithic age gives the idea about which of the following. जो मध्य पाषाण युग है इसके जो रॉक पेंटिंग है ये किसके बारे में संकेत देते हैं? पहला ऑप्शन है the development of religious practices, धार्मिक प्रथाओं के विकास के लिए, the division of labour on the basis of gender, और लिंग के आधार पर श्रम का विभाजन था। यानी कि जो मध्य का साल पाषाण काल के अंदर जो रॉक पेंटिंग्स पाए गए हैं, ये पेंटिंग्स हमारे समाज के इनमें से किन विचारों के बारे में हमें शिक्षा देता है? डेवलपमेंट ऑफ रिलीजियस प्रैक्टिसेस के बारे में, धार्मिक प्रथाओं के विकास के बारे में, और साथ ही साथ लिंग के आधार पर जो श्रम का विभाजन था उसके बारे में। तो इसका क्या आंसर होना चाहिए? केवल पहला होगा, केवल दूसरा होगा, दोनों होंगे? बिल्कुल करवाएँगे, आप लोग केवल साथ देते रहो सब लोग, ठीक है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? दोनों ही ऑप्शंस करेक्ट हैं, both one and two. Which of the following statements are true related to the Neolithic age? नव पाषाण युग के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? जो नव पाषाण काल है, जो नियोलिथिक एज है, जिसमें हम लोग खाद्य संग्राहक से खाद्य उत्पादक बन गए, from food gatherer we became the food producer, आपको पता होना चाहिए ये चीज। और यहाँ पे एक सेटल्ड ह्यूमन लाइफ की क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। तो इसमें से दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे ट्रू है। अनपॉलिश्ड माइक्रोलिथ्स वेर यूज्ड, यानी कि अयोग्य माइक्रोलिथ का उपयोग किया गया था। And tools and weapons were made up of stones only, और उपकरण और हथियार जो थे ये केवल पत्थर के बने हुए थे। तो इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ऐसा है नियोलिथिक एज के बारे में, ठीक है ना, जो कि बिल्कुल क्या है, सत्य है। ये बताइए आप लोग।
कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? आप देखो, जब जो, जो नवपाषाण काल थे उसमें आपको ध्यान रखना है अनपॉलिश्ड की जगह पॉलिश्ड टूल्स थे और बिल्कुल फाइन टूल थे, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी कि पॉइंटेड टूल थे, यानी कि पॉलिश चिकनी जो छोटे छोटे उपकरण थे उसका इस्तेमाल किया। पहला स्टेटमेंट गलत है। And the tools and weapons were made up of stone only, उपकरण और हथियार केवल पत्थर से बने थे। नहीं, पत्थर के अलावा यहाँ पे जो आइवरी है, जो हाथी के दांत होते थे, यानी कि जो बोन्स हैं, जो हड्डियाँ हैं, ठीक है ना, उनका भी उपयोग किया गया था हथियार को बनाने के लिए। तो दूसरा कथन भी गलत है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। एक बार सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कर दो। Which of the following dockyards belong to the Indus Valley Civilization? निम्नलिखित में से कौन सा डॉकयार्ड सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित था? लोथल, ट्यूटीकोरिन, पुम्पुहार और अरिकामेडु। इसमें से कौन सा जो डॉकयार्ड है, या हम कह सकते हैं जो बंदरगाह है, डॉकयार्ड कहते हैं ऐसे स्थानों को जहाँ पर जहाजों को एंकर से बांधकर रखा जाता था। तो यहाँ पे सवाल ये पूछा गया है कि इनमें से कौन सा डॉकयार्ड जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित था? लोथल, ट्यूटीकोरिन, पुम्पुहार या फिर अरिकामेडु। आपको पता है कि लोथल कहाँ पे है? गुजरात में। ट्यूटीकोरिन कहाँ पे है? तमिलनाडु में। पुम्पुहार कहाँ पे है? तमिलनाडु में। और अरिकामेडु कहाँ पर है? तो आप बताओगे फिलहाल ये कहाँ पर है? वर्तमान में पुडुचेरी में। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए, दैट इज लोथल। बिल्कुल ध्यान रखना है आप लोगों को। आज का फिफ्थ क्वेश्चन ये है कि which of the following statements are true, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है? पहला है people from Indus valley worshipped peepal tree, Sindhu घाटी के लोग पीपल के पेड़ की पूजा करते थे। The people of Indus valley civilization carried out animal worship like unicorn and ox, Sindhu घाटी सभ्यता के लोगों ने जानवरों जैसे एक सींग वाले गेंडे और बैल की पूजा करते थे। People from Indus valley considered Shakti as the mother goddess, Sindhu घाटी के लोग शक्ति को मातृदेवी मानते थे। They worship fire called havan kund, उन्होंने अग्नि की पूजा की जिसमें हवन कुंड भी कहा जाता था। तो इनमें से कौन से कथन जो है वो बिल्कुल सत्य है सिंधु घाटी के लोगों के बारे में, सिंधु घाटी के समाज के बारे में और सिंधु घाटी के आप कह सकते हो जो सामाजिक व्यवस्था थी उसके बारे में, जो वहाँ का लाइफस्टाइल था। एक बार फटाफट सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कीजिए। बिल्कुल सही है कि लोग पीपल की पूजा करते थे, वो लोग यूनिकॉर्न की पूजा करते थे, उन्होंने मातृशक्ति को सबसे बड़ा शक्ति यानी कि जो अर्थ है, पृथ्वी है, उसको उन्होंने शक्ति के रूप में पूजा था और साथ ही साथ वो लोग हवन कुंड का भी क्या करते थे, पूजा करते थे। ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी जो हैं वो क्या हो जाएँगे, करेक्ट हो जाएँगे। D is the correct answer. अगला सवाल यह है कि which of the following cities had the port during Indus valley civilization, Sindhu घाटी सभ्यता के दौरान बंदरगाह निम्नलिखित में से किस शहर में था? सुतका गेंडौर, बालाकोट, कुंतशी या none of the above. Sutkagen Dor, Balakot, Kuntasi या इनमें से कोई भी नहीं। आपको बताना है इसमें से कि जो बंदरगाह है, ठीक है ना, सिंधु घाटी सभ्यता में, वो इनमें से किन किन शहरों में थी? बता दूं आपको कि जो सुतका गंडोर और बालाकोट है ये दोनों कहां पर है, तो आप बताओगे पाकिस्तान में, कराची से कुछ किलोमीटर दूर है। और जो कुंतासी है, अगर ये पूछा जाए कि कहां पर है, तो आपको ध्यान रखना है जो कुंतासी है ये कहां पर है, तो एक नदी है गुजरात में फुल्की, कौन सी रिवर है, तो आपको ध्यान रखना है फुल्की नदी है, कहां पर, गुजरात में, ठीक है ना। तो फुल्की नदी जो है गुजरात में, उसी के तट पर है क्या, कुंतासी। तो अगर पोर्ट की बात की जाएगी तो ये तीनों ऑप्शन सही हो जाएंगे, बिल्कुल ध्यान रखना है। ये तीनों जो हैं यहां पर क्या था, तो आप बताओगे पोर्ट है। क्लियर है ये पॉइंट? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। With reference to Dholavira which of the following statement is और आर करेक्ट. धोलावीरा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यूनिक वाटर हार्नेसिंग सिस्टम, यहां पे एक अद्वितीय जल दोहन प्रणाली थी, यानी कि जो वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम है, जल संग्रहण सिस्टम है, वो सबसे बेहतरीन था धोलावीरा में। No rock, no rock cut architecture has been found here, यहां से कोई भी कटे हुए जो शिला हैं उनके किसी भी स्थापत्य कला का साक्ष्य नहीं मिला है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। केवल पहला है, केवल दूसरा सही है, दोनों सही है, इनमें से कोई सही नहीं है। आपको ध्यान रखना है कि धोलावीरा अपने वाटर हार्नेसिंग सिस्टम या हम कह सकते हैं जल प्रबंधन के लिए, यानी कि आप कह सकते हो कि जो वाटर मैनेजमेंट है जिसको हम जल प्रबंधन कहते हैं, इसके लिए सबसे ज्यादा क्या था, तो आप बताओगे प्रसिद्ध था। तो पहला स्टेटमेंट ही केवल सही है, दूसरा स्टेटमेंट यहां पर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, A. World's oldest sign board belonging to Indus Valley Civilization has been found at which place? Sindhu घाटी सभ्यता से संबंधित विश्व का सबसे पुराना जो साइन बोर्ड है ये किस स्थान पर पाया गया है? गनवरीवाला, हिसार, कुंतसी या धोलावीरा। वर्ल्ड का सबसे सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित, ठीक है ना, विश्व का सबसे पुराना जो साइन बोर्ड है वो इनमें से किस स्थान पे पाया गया है? गनवारी वाला से, ठीक है ना, या फिर ये पाया गया है किस चीज से, हिसार से, कुंतसी से या फिर धोलावीरा से, ये बताओ आप लोग। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, धोलावीरा। आपको ध्यान रखना है कि 1967-68 में ये जो धोलावीरा स्थल है, ये जो धोलावीरा साइट है या आप कह सकते हो धोलावीरा स्थल है, इसको डिस्कवर किया गया था किसके द्वारा, तो आप बताओगे जेपी जोशी के द्वारा। जेपी जोशी ने 67-68 में इस धोलावीरा साइट को क्या किया था, एक्सकेवेट किया गया था। और ध्यान रखना है धोलावीरा जो है ये कहां पर स्थित है, तो आप बताओगे कर्क रेखा पे, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पे। तो अगर कभी भी ये क्वेश्चन आता है हिस्ट्री में कि कर्क रेखा पे स्थित सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल है, कौन सा साइट है, तो आप क्या बताओगे, इट्स द धोलावीरा। क्या ये पॉइंट क्लियर है? मैं आपको कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन भी दे रहा हूं साथ साथ।
Consider the following statement about the Indus Valley Civilization. Sindhu घाटी सभ्यता के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, ठीक है ना। जो सील थे indus valley civilization की, ये केवल स्टीटाइट की बनी हुई थी, यानी कि सिंधु घाटी की मुहरें केवल स्टीटाइट से बनी हुई थी। इनमें they have the images of animals and other figures on them, या इन पर जानवरों के चित्र और उन पर अन्य आकृतियां भी बनी हुई थी। The use of the seals is uncertain, इन मुहरों का उपयोग जो है वो अनिश्चित था। तो इसमें से कौन सा कथन जो है वो कहा गया है कि सही है? नाइन्थ क्वेश्चन का आंसर बताइए, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट ऐसा है जो बिल्कुल करेक्ट है, ये बताइए। केवल पहला सही है, दूसरा और तीसरा सही है, पहला और दूसरा सही है, या पहला या तीसरा सही है? Please tell me about this. अब देखो सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता की जो मुहरें थी वो स्टीटाइट के अलावा इसको बनाया गया था किस चीज से? टेराकोटा। टेराकोटा कहते हैं किस चीज को? पकी हुई मिट्टी से। इसके अलावा गोल्ड के भी सील्स पाए गए थे, किस चीज के? स्वर्ण के भी। इसके अलावा जो सिल्वर है, चांदी के भी मोहरे पाई गई थी, ठीक है ना। इन सबको ध्यान रखना है। तो आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना, कि ये जो indus valley civilization है, ये जो indus valley civilization है, इसमें जो मुहरें पाई गई थी वो ज्यादातर बनी हुई थी स्टीटाइट की। मोस्ट ऑफ द सील्स जो हैं वो स्टीटाइट की बनी हुई थी, लेकिन स्टीटाइट के अलावा जो पकी हुई मिट्टी है, टेराकोटा है, स्वर्ण है, गोल्ड है, सिल्वर है, चांदी है, इन सब चीजों का भी, इन सब, इन सबों से भी इसका निर्माण किया गया था। इसको आपको ध्यान रखना है, इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। तो आंसर क्या हो जाएगा? सेकेंड एंड थर्ड। तो answer will be which option? B option. I hope it is clear to all of you. अगला सवाल यह है कि which of the following statement is or are true, कौन सा कथन सही है? Sutkagen Dor was not a port city, Sutkagen Dor एक बंदरगाही शहर नहीं था। Cotton was one of the import items, कपास आयात की वस्तुओं में से एक थी भारत में, सिंधु घाटी सभ्यता में। और जो अर्लीएस्ट एविडेंस है कॉटन का वो फाइंड किया गया था कहां पे? अल्हादीनों में। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट आपको लगता है कि बिल्कुल क्या है, सही है? This is the question for you, please go for the answer. Sutkagen Dor was not a port city, cotton was the main import items and earliest evidence of cotton was found in Allahdino. देखो Sutkagen Dor was not a port city गलत है, ये एक पोर्ट सिटी था। Cotton was one of the, नहीं, कॉटन हम क्या करते थे, आयात नहीं करते थे, जबकि इसका हम निर्यात करते थे, ठीक है ना। और जो इंपॉर्टेंट आइटम्स ऑफ इंपोर्ट थी यहाँ पे वो क्या क्या चीज थी, तो हम लोग इंपोर्ट करते थे यहाँ पे क्या चीज, तो टिन को हम लोग इंपोर्ट करते थे किस चीज को यहाँ पे, तो आप ध्यान रखोगे गोल्ड को। हम लोग इंपोर्ट यहाँ पे किस चीज को करते थे, तो आप ध्यान रखोगे सिल्वर को। टिन, गोल्ड, सिल्वर, ये मेजर प्रोडक्ट्स थे किस चीज के, तो आप बताओगे इंपोर्ट्स के। तो ये भी स्टेटमेंट। और अर्लीस्ट एविडेंस ऑफ जो कॉटन है ये कहां से मिला था? तो आपको ध्यान रखना है मोहनजोदारो से। सबसे पहले कहां से मिला? तो आप बताओगे मोहनजोदारो से, मोहनजोदारो से। इसको ध्यान रखना है। तो none of the statements are correct. Clear है? डी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि which of the following statement is और are true about the script of Harappans. Harappa की लिपि के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? More than 4000 specimen of scripts were found in excavation. खुदाई में लगभग 400 से अधिक लिपियों के नमूने मिले। The script is not alphabetical but pictographic. लिपि जो है ये वर्णाक्रम में नहीं है बल्कि चित्रात्मक है। तो इसमें से पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है ये सही है। केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है, दोनों ही स्टेटमेंट सही है, या none of these. The script is not alphabetical but pictographic. लिपि जो है इसमें वर्णमाला का इस्तेमाल नहीं किया गया है बल्कि चित्र का इस्तेमाल किया गया है। तो ये तो बिल्कुल सही है और पहला भी सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा? C option. Which were the natural factors behind the decline of the Indus Valley Civilization? Sindhu घाटी सभ्यता के पतन के पीछे कौन से प्राकृतिक कारण थे? ये पूछा गया है कि जो indus valley civilization का डिक्लाइन हुआ, पतन हुआ, इसके पीछे कौन-कौन से कारण थे? टेक्टोनिक डिस्टर्बेंसेस, वैवर्तनिक बाधाएं जिस कारण से भूकंप आया, changes in the patterns of rainfall, वर्षा के पैटर्न में बदलाव, dramatic shifts in the river courses, और नदियों का जो जलमार्ग था, उसका जो रास्ता था, उसका जो, अ, कोर्स था, उसमें परिवर्तन के कारण। तो इसमें पूछा गया है कि वो कौन-कौन से नेचुरल फोर्स फैक्टर्स हैं, ठीक है ना, जो रिस्पॉन्सिबल था indus valley civilization के डिक्लाइन में या सिंधु घाटी सभ्यता के पतन में, ये पूछा गया है। Tectonic disturbances, pattern in the changes in the pattern of rainfall and dramatic shifts in the river courses. क्या बताओगे आप लोग इसका answer? Please go for the reply. देखो ये सारे फैक्टर्स थे, बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने, सभी फैक्टर्स थे। तो ट्वेल्थ का आंसर क्या हो जाएगा? D option. The religion of early Vedic Aryans was primarily of, प्रारंभिक वैदिक आर्यों का धर्म मुख्य रूप से क्या था? भक्ति करना, इमेज वर्शिप एंड यज्ञ, मूर्ति पूजा और यज्ञ करना, वर्शिप ऑफ नेचर एंड यज्ञ, प्रकृति की पूजा करना और यज्ञ करना, and worship of nature and bhakti, प्रकृति की पूजा करना और भक्ति करना। तो जो अर्ली वैदिक आर्यंस थे, अगर पूछा जाए कि ये, ये मूल, मूल रूप से इनका जो एक्टिविटी था इस समय में वो किस रूप से था, तो आपको ध्यान रखना है जो अर्ली वैदिक आर्यंस थे, और आर्यंस का मतलब क्या होता है? लर्नेड पीपल। इसका मतलब क्या होता है? लर्नेड, जिसको हम क्या बोलते हैं? ज्ञानी पुरुष या ज्ञानी व्यक्ति कह सकते हो। पुरुष कहना सही नहीं है, व्यक्ति कह सकते हैं। तो इनका मेन नेचर क्या था? वर्शिप ऑफ नेचर एंड यज्ञ, प्रकृति की पूजा और यज्ञ करना। यही इसके दो सबसे इंपॉर्टेंट क्या थे, तो आप बताओगे ऑब्जेक्टिव्स थे। अब फोर्टीन क्वेश्चन पे आ रहे हैं। With reference to the difference between the culture of Rigvedic Aryan and Indus Valley people, which of the following statement is or correct? ऋग्वैदिक काल में जो आर्यंस थे और जो सिंधु घाटी के लोग थे, इनके बीच के का सबसे इंपॉर्टेंट अंतर क्या था वो पूछा गया है। तो पहला ऑप्शन दिया गया है कि ऋग्वैदिक आर्यों ने युद्ध में मेल और हेलमेट के कोट का इस्तेमाल किया, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता में इसके इस्तेमाल का कोई सबूत नहीं मिलता। ऋग्वैदिक आर्य सोने, चांदी और तांबे के बारे में जानते थे, जबकि सिंधु घाटी के लोग केवल तांबे और लोहे के बारे में जानते थे। ऋग्वैदिक आर्यों ने घोड़े को पालतू बनाया था, जबकि इस जानवर के संबंध में सिंधु घाटी के लोगों के पास कोई सबूत नहीं था। तो मेन डिफरेंस पूछा जा रहा है culture of Rigvedic Aryan and Indus Valley people. Please tell me the answer, क्या होना चाहिए? ये क्लियरली नहीं दिखाई दे रहा है आप लोगों को, मैं समझ सकता हूं थोड़ा फॉन्ट छोटा है इसलिए मैं पढ़, इसको एक एक ऑप्शंस को पढ़ रहा हूं ताकि आपको उस तक समझ, उस, उन चीजों को समझने में आपको आसानी हो, ठीक है ना। तो इसका सबसे बड़ा अंतर यह था कि ध्यान रखिएगा कि जो हड़प्पा संस्कृति थी या जो सिंधु घाटी सभ्यता थी उसमें कहीं भी हमें घोड़े का साक्ष्य नहीं मिलता। We don't have any evidences of the presence of horse, और साथ ही साथ ना ही साक्ष्य मिलता है किस चीज का, टेम्पल का, ठीक है ना। तो हॉर्स और टेम्पल पूरी तरीके से एब्सेंट है कहां पर, सिंधु घाटी सभ्यता में। तो जो मेन डिफरेंस है वो किस चीज का है, तो आप बताओगे थर्ड ऑप्शन का। पहला, अब तीसरा होगा और एक क्या हो जाएगा कि जो ऋग्वैदिक आर्यंस थे इन्होंने कोट ऑफ मेल और हेलमेट का इस्तेमाल किया, पहला और तीसरा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा आप बताओगे सी ऑप्शन। सारस्वत रीता, क्या दिक्कत आ रही है आपको, बताइए खुल के क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसमें यह पूछा गया था कि जो ऋग्वैदिक काल में आर्यंस रहते थे और जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे, इनमें मूल अंतर क्या था, इनमें मेन डिफरेंसेस क्या था। तो मूल अंतर यह था कि जो ऋग्वैदिक आर्य थे उन्होंने युद्ध में मेल और हेलमेट के कोट का इस्तेमाल किया था, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता में ऐसे किसी भी युद्ध में इस्तेमाल की जाने वाली वस्तु का सबूत नहीं मिलता। और दूसरा अंतर यह था कि ऋग्वैदिक काल में जो आर्यंस थे वो घोड़े को पालते थे, उन्होंने डोमेस्टिकेशन ऑफ हॉर्स को स्टार्ट किया, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता में इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। अगला सवाल पूछा गया है, consider the following statement related to Rigveda, ठीक है ना, ऋग्वेद से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Rigveda is the earliest text of the Indo European language. Rigveda Bharat यूरोपीय भाषाओं का सबसे पहला ग्रंथ है। It also includes many Mund and Dravidian words. इसमें कई मुंड और द्रविड़ी शब्द का भी इस्तेमाल किया गया है। तो पंद्रहवां क्वेश्चन पूछा रहा है आपसे कि इनमें से कौन सा कथन जो ऋग्वेद है उसके समय के बारे में सही बताया गया है। Thank you Saraswat ji, thank you so much. एक बार सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।
तो ऋग्वेद जो है ये पूछा गया है आपसे कि अर्लीएस्ट टेक्स्ट है, बिल्कुल सही है, और इसके अंदर बहुत सारे, ये मुंड की जगह छंद है, ये मुंड नहीं है, ये छंद है, सॉरी यहां पे ये छंद है, और द्रविडियन शब्दों का प्रयोग किया गया, ये भी सही है, तो बोथ वन एंड टू हो जाएगा। अब ऋग्वैदिक पीपल के बारे में पूछा जा रहा है कौन सा कथन सही है। ऋग्वैदिक के लोगों के पास के बारे में कुछ कथन दिए गए, बताना है कौन सा सही है। They had a well established type of private property, इनके पास एक अच्छी तरह से स्थापित निजी संपत्ति थी, क्या ये स्टेटमेंट सही है? They used agriculture to produce various agriculture products, विभिन्न कृषि उत्पादों का उत्पादन करने के लिए कृषि का उपयोग किया गया। They practised carpenting, chariot making, weaving, leather working and pottery, बढ़ई, रथ बनाना, बुनाई, चमड़े के काम करने और मिट्टी के बर्तन बनाने का काम किया जाता था ऋग्वैदिक लोगों के द्वारा। अब पूछा गया है कि उपरोक्त दिए गए कथन में से कौन सा कथन जो है यहां पर वो बिल्कुल क्या है, सही है, ये पूछा गया है। देखो उनके पास एक निजी संपत्ति थी, ये गलत था क्योंकि इनका जो सोसाइटी था वो क्या था, ट्राइबल सोसाइटी थी, यानी कि यहां का जो समाज था वो क्या था, जनजातीय व्यवस्था थी। जनजातीय व्यवस्था में क्या है कि जो भी चीज युद्ध में लूटा लूटा जाता था वो सबों के बीच में बराबर क्या होगा, बांटा जाएगा। दे यूज्ड एग्रीकल्चर, इनका मेन ऑक्यूपेशन क्या था, गौ पालन, यानी कि काउ जो है, जो गाय है या गौ पालन जो है, ये इनका क्या था, मुख्य व्यवसाय था। तो दूसरा भी गलत है, लेकिन ये लोग कारपेंटिंग, चैरियट मेकिंग ये सब काम करते थे, ये बिल्कुल सही है। तो केवल क्या हो जाएगा, तीसरा, C is the correct answer, only third सही होगा। जय हिंद जी। Which of the following functions were performed by the tribal chief Rajan of Rigvedic age? ऋग्वैदिक काल के जो आदिवासी प्रमुख यानी राजन होते थे, इनके द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कार्य किया जाता था? They used to protect the cattle, वो मवेशियों की रक्षा करते थे। They used to fight the wars, वो युद्ध लड़ा करते थे। They used to offer prayers to the gods for their preservation, वो देवताओं की पूजा करते थे अपने और अपने जानवरों की रक्षा के लिए। उपरोक्त सभी, ये सभी काम किया जाता था राजन के द्वारा, जो कि उस वक्त के जनजातीय प्रमुख थे या ट्राइबल चीफ थे। बिल्कुल पूरा कराऊंगा, बताओ इसका क्या होगा आंसर। तो ये जो राजन राजन थे, जो ऋग्वैदिक काल में सब ट्राइबल चीफ माने जाते थे, ये सभी कार्यों को किया करते थे। देखो प्रोटेक्शन ऑफ कैटल इनका काम था, जितने भी युद्ध लड़े गए वो किसके लिए, पोसेशन ऑफ काउ के लिए, इसको गविष्ठी कहा गया। तो युद्ध के लिए यहां पे एक वर्ड यूज किया गया था, क्या चीज, गविष्ठी। क्या यूज किया गया, गविष्ठी।
गविष्ठी यूज किया गया था। और साथ ही साथ वो देवताओं का को प्रेयर भी किया करते थे, तो ऑल ऑफ द अबव हो जाएगा इसका answer. Rigvedic people conducted trade through coins, उसका क्या नाम था? ऋग्वैदिक लोगों ने जिन सिक्कों के माध्यम से व्यापार किया उसे क्या कहा जाता था? पन, निष्का, टंका या तोला। इसमें से आपको बताना है कि किस कॉइन को यूज करके, ठीक है ना, आपको पूछा गया है कि जो ऋग्वैदिक काल के लोग थे वो ट्रेड किया करते थे। एक चीज बता दूं मैं कि ऋग्वैदिक काल में भी बार्टर सिस्टम था, वस्तु विनिमय प्रणाली बहुत ज्यादा थी, लेकिन इसके अलावा छोटे छोटे सोने के सिक्के, यानी कि जो छोटे वैल्यू के छोटे आकार के सोने के सिक्के थे वो भी चलाए जाते थे, जिसको हम लोग क्या बोलते थे? निष्का। और निष्का के साथ साथ एक और प्रकार का कॉइन था यहाँ पे जिसको हम लोग क्या बोलते थे? माना। ये स्मॉल गोल्ड कॉइन्स थे, स्मॉल गोल्ड कॉइन्स थे, छोटे छोटे स्वर्ण के सिक्के, इसको ध्यान रखना है। टंका और जीतल आपको पता है कि चलाया गया था किसके द्वारा? तो इल्तुतमिश के द्वारा, सॉरी शेरशाह सूरी के। फाइंड द करेक्ट मैच। सभा, समिति, विधत और गण, ये चार सब चार असेंबलीज थी जो कि वैदिक टाइम्स में एग्जिस्ट करती थी। सभा, समिति, विधत, ये चार असेंबलीज थी, ठीक है ना। अब आपको बताना है कि सभा क्या था, समिति क्या थी, विधत की थी और गण क्या थी। नीचे ऑप्शंस दिए गए हैं, आपको इन ऑप्शंस को उसके करेक्ट ऑप्शन के साथ मैच करना है। सभा, समिति, विधत और गण। Please go for the reply everybody. Nineteenth का आंसर क्या हो जाएगा? देखो जो सभा थी, एक बार सभी लोग रिप्लाई करो इस क्वेश्चन का आंसर। नाइनटीन्थ क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? देखो समिति जो है, सभा जो था ये छोटे शरीर का मतलब कुलीन वर्ग से है। समिति जो थी वो व्यापक आधारित लोकसभा था, यानी कि ए टू होगा और बी वन होंगी। और जो विधत है ये क्या था? ट्राइबल असेंबली विद डाइवर्स, विविध कार्यों के साथ जनजातीय सभा थी। और गण जो है वो क्या थी? तो आप क्या बताओगे? ट्रुप्स को कहते थे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नाइनटीन्थ का A option, A is the correct answer. Consider the following statement about the geographical extension of Magadha empire. Magadha साम्राज्य के भौगोलिक विस्तार के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ये लोकेटेड था on the upper and lower parts of the Gangetic valley, Ganga घाटी के ऊपरी और निचले हिस्सों पर स्थित था। Encircled by rivers on three sides, Ganga, Son and Champa, making the region impregnable to enemies. तीन तरफ से घिरा हुआ था गंगा, सोन और चंपा नदियों से, जिस कारण यह दुश्मनों के लिए अभेद था, ठीक है ना। ये दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और आपको पूछा गया है कि जो भौगोलिक विस्तार था मगध का, उसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट यहां पे जो है वो बिल्कुल सही है? केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है, दोनों सही है, दोनों गलत है, ये पूछा गया है। आपको पता है कि मगध इतना बड़ा साम्राज्य, इतना पावरफुल इसलिए था क्योंकि एक तो वो गैंगेटिक वैली में था जहां पे सरप्लस प्रोडक्शन होती थी, सबसे फर्टाइल लैंड थे, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी कि ये तीन तरफ से घिरा हुआ था, तीन अलग अलग नदियों से, गंगा, सोन और चंपा से, जिस कारण से इसको भेदना लगभग क्या था, असंभव था। तो दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो क्या है, सही है, बोथ आर करेक्ट। बिल्कुल सही कहा आपने, both are correct. Consider the following statements, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Magadh had huge copper and iron deposits, Magadh में बहुत अधिक मात्रा में तांबे और लोहे का भंडारण था। Champa was an was important in the trade with the West Asia. Champa जो है ऐसा प्रदेश था जो पश्चिम एशिया के साथ व्यापार में महत्वपूर्ण था। Magadhan society was dominated by the Brahmins, और मगध समाज पर ब्राह्मणों का क्या था, वर्चस्व था। अब ये तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं मगध के बारे में और आपको बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। केवल पहला सही है कि पहला और दूसरा सही है, दूसरा और तीसरा सही है, सभी कथन सही है। क्या होगा इसका answer? Consider the following statement, Magadh had the huge copper and iron. आपको बता दूं मैं कि मगध जो है ये स्थित था किसके आसपास, तो छोटा नागपुर पठार। तो छोटा नागपुर पठार के आसपास स्थित होने के कारण से यहां पे अत्यधिक भंडारण था कॉपर और आयरन डिपॉजिट्स का। तो पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। इन चंपा जो है इसकी अवंत, ये जो चंपा है ये ईस्टर्न पार्ट में था, कहा गया कि इसका पश्चिम एशिया के साथ व्यापारिक संबंध था, ये गलत स्टेटमेंट है। और मगधन सोसाइटी में ब्राह्मण्स का डोमिनेशन था, ये भी गलत है। तो केवल क्या होगा, पहला सही हो जाएगा। तो A is the correct answer. Which of the following dynasties was ruling over North India at the time of Alexander's invasion? Sikandar के आक्रमण के समय में निम्नलिखित में से कौन सा राजवंश उत्तर भारत पर शासन कर रहा था? नंदवंश, मौर्यवंश, शुंगवंश या कण्ववंश? यानी कि आपको ध्यान रखना है कि जो सिकंदर है इसका आक्रमण जो भारत पे हुआ था वो 326 बीसी में। अलेक्जेंडर ने इंडिया पे अटैक किया 326 बीसी में, और ये सबसे पहले इन्वेडर थे, आक्रमणकारी थे जिन्होंने हिंदू कुश पर्वत श्रृंखला को क्रॉस करते हुए, ठीक है ना, और भारत में प्रवेश किया था। इसको ध्यान रखना है और इसी इसको बहुत अच्छे से आप लोग ध्यान रखिएगा। क्या बफरिंग हो रही है क्या? एक बार चेक करना आप लोग।
क्या सब लोगों को दिखाई सुनाई दे रहा है अच्छे से? All of you are you able to watch the things properly? आप लोग सबको समझ, समझ में आ रहा है सब चीजें? All clear, all done, very good. तो आप क्या बताओगे? It's the Nanda dynasty. कौन सा डायनेस्टी था तो आप क्या बताओगे? नंदा डायनेस्टी, ये नंद वंश था। एक बार सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जितने लोग लाइव हैं, जितने लोग लाइव हैं एक बार सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। एक सवाल पूछा गया है कि चंपा का लोकेशन क्या था? जो चंपा महाजनपद है ये पूछा गया है कि इसका लोकेशन क्या था, कोई बता सकता है मुझे? देखो चंपा जो है ये अंग की राजधानी थी। चंपा जो है ये क्या थी तो आप बताओगे? अंग महाजनपद की राजधानी थी, अंग महाजनपद की राजधानी थी। और आपको बता दूँ मैं कि अगर आप मॉडर्न टाइम्स में देखोगे तो बिहार में एक पर्टिकुलर जगह पड़ता है भागलपुर, ठीक है ना। जो भागलपुर है बिहार का, जो भागलपुर है कहां पे बिहार में, इसके आसपास इसका लोकेशन था। और जो चंपा है it was the capital of Anga, ये ध्यान रखना है आपको, बिल्कुल सही। अगला सवाल यह है, between which of the following ancient town of, between which of the following was the ancient town of Taxila located? Taxila इनमें से किसके बीच स्थित था? Indus Jhelum, Jhelum Chenab, Chenab Ravi and Ravi and Beas. आपको बताना है कि जो तक्षशिला है ये इनमें से किन दो नदियों के बीच में स्थित थी। Between which of the following was the ancient town of Taxila located? Indus and Jhelum, Jhelum and Chenab, इसके अलावा Chenab and Ravi and Ravi and Beas. Please go for the answer. सभी लोग, बहुत आसान सवाल है ये और मैं चाहता हूं कि आप लोग इसका आंसर करें। आप क्या बताओगे? इंडस एंड झेलम, बिल्कुल सही आंसर बताया आप लोगों ने, इंडस एंड झेलम। और जितने लोग लाइव है बेटा प्लीज एक बार लाइक और शेयर ठोको फटाफट। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Shishunaga destructed the power of Avanti, Shishunaga ने अवंती की शक्तियों का नष्ट किया, नाश, नाश किया था। And he was the viceroy of Malla before becoming the king of Magadha, और वो मगध का राजा बनने से पहले जो मल्ल महाजनपद थी उसका वाइसरॉय हुआ करता था। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है शिशुनाग के बारे में, ये आपसे पूछा गया है, ये बताओ। एक चीज बता दूँ मैं आप लोगों को कि शिशुनाग ने, जो कि, अ, आप बता, बता सकते हो यहाँ पे, जिसने शिशुनाग वंश का स्थापना की उसी ने अवंती के शक्तियों को नाश किया था, बिल्कुल सही है। लेकिन वो मगध का राजा बनने से पहले वाइसरॉय था मल्ल का, ये स्टेटमेंट गलत है। वो मल्ल से पहले कहां का वाइसरॉय था? तो आप बताओगे वाराणसी का। कहां का? वाराणसी का। तो दूसरा स्टेटमेंट जो है गलत है, तो केवल पहला सही हो जाएगा, तो answer will be A option. Clear है? वेरी गुड, बेहतरीन। अगला सवाल यह है, King Ajatashatru patronise the first Buddhist council, what was the idea behind the council? ये पूछा गया है यहां पे। राजा अजातशत्रु ने पहली बौद्ध परिषद का संरक्षण किया था और इसके पीछे क्या मकसद था? To preserve the Buddha's teaching, Buddha की शिक्षाओं को संरक्षित रखना, to make the rules for disciples, शिष्यों के लिए नियम बनाना। सी ऑप्शन है both A and B and D is none of these. आपको ध्यान रखना है कि जो पहली बौद्ध संगति हुई थी वो बुद्ध के मरने के उपरांत 483 बीसी में, और सबसे पहला जो कराया गया था वो कहां पे कराया गया था? तो राजगृह में, और इसकी और किसके शासनकाल में? अजातशत्रु के शासनकाल में। तो इसलिए किया गया था ताकि बुद्ध की शिक्षाओं को संरक्षित रख सकें और जो मंक्स बनने के लिए, जो भिक्षु बनने के लिए नियम है उसको डिजाइन किया सके। तो बोथ ए एंड बी, तो सी हो जाएगा ऑप्शन। और पहले में ही आपको ध्यान रखना है कि जो सुत्त है और जो विनय पिटक है, इन दोनों को क्या किया गया? Sutta and Vinaya Pitaka were compiled, were compiled, इन दोनों का क्या किया गया था? संग्रहण किया गया था। इसको ध्यान रखना है। चलो आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर आप लोगों को बता दूं कि जो परिवर्तन 2.0 है इसमें 70 प्लस कोर्सेज आपको ऑफर किया जा रहा है एक साथ साल के वैलिडिटी के साथ। ये आपको इन कोर्सेज को अगर अवेल करना है, ज्वाइन करना है, तो आज ही आप लोग Exampur के ऐप को क्या कीजिए, डाउनलोड कीजिए और आप हमें कॉल कर सकते हैं इसके बारे में nine eight seven three triple one double five two पे और eight double four eight double one six two four five पे आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। इस परिवर्तन 2.0 में जिसमें 70 प्लस कोर्सेज इंक्लूड किया गया है, इसमें सभी डिफेंस के एग्जाम्स को कवर किया जाएगा। NDA, AFCAT, air force, XY group, CAPF, navy SSR, A, navy A, CDS और एमआर, साथ में यूपीएसआई, रेलवे, एसएससी, बैंकिंग, टीईटी और अदर स्टेट एग्जाम्स को भी कवर किया जाएगा। अगर आप लोग air force, XY group, NDA और नेवी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आज ही आप लोग Exampur के डिफेंस वॉरियर चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर आप लोग CDS, CAPF, AFCAT और ईपीएफओ की तैयारी कर रहे हैं तो आज ही हमारे online benchers बाय Exampur को सब्सक्राइब कीजिए। एक बार इस टाइम टेबल को समझ लो आप लोग। cds, ota और capf 2021 के लिए जो वाईटी चैनल का टाइम टेबल है, मंडे टू सैटरडे सुबह 8 बजे वोकैब लैडर अमित सर के साथ, मंडे टू फ्राइडे दोपहर 12 बजे maths with Dipendra Singh sir, Monday to Friday दोपहर 1 बजे English with Amit Sisodia sir, मंडे टू फ्राइडे दो बजे general science with Zubair sir, Monday to Friday तीन बजे General Studies प्रैक्टिस सेशन मेरे साथ चंदन रोशन, मंडे से फ्राइडे। मंडे टू फ्राइडे चार बजे शाम को General Studies concept with Kasif sir, Monday to Friday शाम सात बजे English concept with Anil Rohila sir, और मंडे टू फ्राइडे रात आठ बजे current affairs with Kashif Ansari sir. तो आपको इन सभी सेशंस को ज्वाइन करना है। चलिए अगला सवाल यह है कि इसमें से आपको रॉन्ग निकालना है कि कौन सा युग्म जो है गलत है। जो युक्त अधिकारी थे मौर्यन डायनेस्टी में वो रिस्पॉन्सिबल थे एम्पायर के रेवेन्यू कलेक्शंस के, साम्राज्य के राजस्व के जिम्मेदार थे। जो लोहाध्यक्ष था वो सुपरिंटेंडेंट था किस चीज का? लोहा यानी कि आयरन का। जो राजुकाज थे वो सुपरिंटेंडेंट थे मिंट के यानी कि टकसाल के। और जो शुल्का अध्यक्ष था वो सुपरिंटेंडेंट था किस चीज का? टोल का। इसमें से कौन से अधिकारी अपने ड्यूटी के साथ करेक्टली मैच नहीं है, ये पूछा गया है आपसे। Please go for the answer. ये बहुत आसान सवाल है, आप लोग फटाफट इसका आंसर करो। आप क्या बताओगे जो राजुकाज हैं, जो रजुकाज हैं, ये इनकरेक्टली मैच है। इनका काम क्या था? तो आप बताओगे भूमि मापन यानी कि लैंड मेजरमेंट। इनका मेन वर्क क्या था? तो आप क्या बताओगे? लैंड मेजरमेंट। और लैंड मेजरमेंट के साथ साथ जो विलेज लेवल थी उनमें इनको जुडिशियल राइट्स भी दिए गए थे, यानी इनको न्यायिक अधिकार भी प्राप्त था। न्यायिक अधिकार के साथ साथ जुडिशियल राइट्स के साथ साथ इनको लैंड मेजरमेंट का अधिकार दिया गया था रजुकाज को, ठीक है ना। जो अर्थशास्त्र है इसमें क्या सम्मिलित हैं? स्टेट क्राफ्ट, इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र, मिलिट्री स्ट्रेटजी, सैन्य रणनीति और उपरोक्त सभी। जो अर्थशास्त्र लिखा गया किसके द्वारा? तो आप बताओगे कौटिल्य के द्वारा, या फिर आप कह सकते हो विष्णु, इनको हम लोग कौटिल्य के अलावा क्या बोलते थे? चाणक्य बोलते थे, ठीक है, विष्णुगुप्त बोलते थे। बिल्कुल सही आपने कहा कि विष्णुगुप्त बोलते थे इनको। उपरोक्त सभी हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव, बिल्कुल सही है। जितने लोग लाइव हैं बेटा एक बार फटाफट सेशन को लाइक और शेयर कर दो, जितने लोग लाइव हैं। Which of the statements given below is incorrect? नीचे दिए गए कथनों में कौन सा गलत है? For the first time in the Mauryan period slaves were engaged in the agricultural work on a large scale. Maurya काल में पहली बार दासत्व जो है या दास जो है बड़े पैमाने पर कृषि कार्य में लगाए गए थे। Ancient Indian society was a slave society like Greece and Rome. प्राचीन भारतीय समाज ग्रीस और रोम जैसा गुलाम समाज था। According to Megasthenes he did not notice any slaves in India. Megasthenes के अनुसार उसने भारत में किसी भी गुलाम को नहीं देखा था। तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा कथन जो है वो इनकरेक्ट है, कौन सा कथन जो है यहां पर वो गलत है, वो पूछा गया है।
Which is incorrect? देखो पहला करेक्ट है, तीसरा करेक्ट है, बट दूसरा इनकरेक्ट है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहां पे? B is the correct answer. बिल्कुल शूद्र तो थे ही, चार डिवीजन तो था ही ना। Consider the following statement with reference to the Mauryan economy. Maurya अर्थव्यवस्था के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Punch marked coins which carry the symbol of the peacock and the hill and crescent form the imperial currency of the Mauryas. पंच चिन्हित सिक्के जो मोर और पहाड़ी और अर्धचंद्र के प्रतीक हैं, ने मौर्यों की शाही मुद्रा बनाई थी। The enormous expenditure on the army and payment to bureaucracy created a financial crisis for the Mauryan Empire later. सेना पर भारी खर्च और नौकरशाही के भुगतान ने बाद में मौर्य साम्राज्य के लिए वित्तीय संकट को पैदा कर दिया। Samaharta was the chief custodian of the state treasury and the store house. समाहर्ता राज्य कोषागार और भंडार गृह के मुख्य संरक्षक थे। तो इनमें से कौन सा कथन जो है वो कहा गया है कि गलत है? कौन सा स्टेटमेंट जो है वो गलत है? विच स्टेटमेंट इज, देखो अगर हम लोग बात करते हैं समाहर्ता की, किस चीज की? समाहर्ता की, तो ये जो समाहर्ता है ये क्या था? तो आप क्या बताओगे? ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर था ये, और जो ट्रेजरी था वो किसके हाथ में था? तो आप बताओगे सानी धत्ता के हाथ में। तो तीसरा स्टेटमेंट जो है वो क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। तो C is the correct answer. जो ट्रेजरी थी, जो खजांची था वो कौन था? तो आप क्या बताओगे? बिल्कुल सही कहा आपने, सानी धत्ता। सानी धत्ता, सानी धत्ता जो है ये क्या था? तो आप बताओगे खजांची या ट्रेजरर कह सकते हैं इसको, ये ध्यान रखना है। क्लियर है? Consider the following statement. The treasurer of the revenue department was called as Samaharta. राजस्व विभाग के जो कोषाध्यक्ष है उनको समर्थ कहा जाता था। Most of the land revenue was one fourth of the produce and was called chauth. अधिकांश भू राजस्व उपज का एक चौथाई होता था और उसे चौथ कहा जाता था। यह बताओ कि कौन सा स्टेटमेंट सही है मौर्यन इकोनॉमी के बारे में? हाँ, और यही समाहर्ता जो है आगे चल करके डीएम बने। बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने। We are on the question number thirtieth. देखो अगर हम ट्रेजरर की बात करें तो वो समाहर्ता नहीं था, जबकि वो क्या था?
सानिधता था। तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। और ये जो चौट है, ये जो सिस्टम थी वो किसके समय में थी, तो आप बताओगे शिवाजी के समय में। चौट और सरदेशमुखी ये मौर्यंस के समय में नहीं था। तो दोनों स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट, ठीक है ना। The most famous and exquisite lion capital is at which place? सबसे प्रसिद्ध और उत्तम जो लॉयन कैपिटल है वो कहां पर स्थित है? सारनाथ में, बसरा बखीरा में, रामपुरबा में या फिर लौरिया नंदनगढ़ में। जो लॉयन कैपिटल है सबसे बेहतरीन, सबसे एक्सक्विजिट, वो कहां पर स्थित थी? आप क्या बताओगे, सारनाथ में या फिर बासरा बखीरा में, रामपुरबा में या फिर लौरिया नंदनगढ़ में? ये आपने सुना होगा इसके बारे में। तो सबसे जो फेमस और एग्जीक्यूट लाइन कैपिटल थी वो कहां पे थी, तो आप क्या बताएंगे, सारनाथ में थी। A is the correct answer. इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। Consider the following statement related to the Barabar caves. Barabar गुफाओं से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Ashoka patronise this cave for the Ajivaka sect. Ashok ने आजीवक संप्रदाय के लिए इस गुफा का संरक्षण किया। An elephant is carved in high relief on the chaitya. और एक हाथी को चैत्य पर उच्च राहत के साथ उकेरा गया है। तो जो बाराबार की गुफाएं हैं इसके बारे में कौन सा कथन जो है वो बिल्कुल सही है कि अशोका ने आजीवक संप्रदाय के लिए इस गुफा का संरक्षण किया, यह बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। An elephant is carved in high relief on the chaitya. और इस चैत्य के ऊपर एक एलिफेंट, बृहद एलिफेंट का स्टैचू जो है वो बनाया गया है काट करके चट्टानों को, ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन। दोनों ही कथन क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। मैं थ्योरी बिल्कुल पढ़ाता हूं, जैसे कल, कल ही मैंने ज्योग्राफी में थ्योरी पढ़ाई है। महावीर सिंह राठौर, अगर आपने कल की Class मेरी देखी होगी तो ज्योग्राफी की मैंने पूरी थ्योरी ही पढ़ाई है, ठीक है ना। तो आप पूरी Class को देखा कीजिए तो आपको समझ में आएगा। Which of the following is or are true regarding the Bharhut sculpture? Bharhut मूर्तिकला के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, ठीक है ना। बिल्कुल पीडीएफ मिलेगा। They are tall like images of Yaksha and Yakshini. ये यक्ष और यक्षिणी की मूर्तियों की तरह ऊंचे हैं। It is one of the prominent examples of Mauryan sculpture. यह मौर्यकालीन मूर्तिकला के प्रमुख उदाहरणों में से एक है, ठीक है ना। और queen Maya Devi's dream is significant even in Bharhut sculpture. और रानी माया देवी का सपना भरहुत शिलापट में महत्वपूर्ण घटना को वर्णित करता है। यह पूछा गया है आपसे। देखो, सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि ये जो भरहुत स्कल्पचर है, अगर हम भरहुत स्कल्पचर की बात करें तो इसमें इमेजेस ऑफ यक्ष और यक्षिणी बिल्कुल सही है, एग्जाम्पल ऑफ मॉडर्न स्कल्पचर है ये भी बिल्कुल सही है। इसके साथ साथ क्वीन महादेवी का, माया देवी के जो ड्रीम थे उसको उद्घेटित किया गया, ये भी सही है। और ये जो भरूच स्कल्पचर है इसको ध्यान रखना है आपको कि डिस्कवर किया गया था, इसको खोजा गया था 1874 में, ठीक है ना, कहां पर? सतना मध्य प्रदेश के पास। कहां पर? तो आप बताओगे सतना कहां पर है? एमपी में। और किसके द्वारा? तो आप बताओगे Alexander Cunningham, Alexander Cunningham, Alexander Cunningham, इसको ध्यान रखना है। Which of the following were the prominent developments in the later Vedic age? जो उत्तर वैदिक काल है इनमें निम्नलिखित में से कौन से प्रमुख घटनाक्रम थे? The society was divided into four varna called the Brahmin, राजन्य और क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्र। यानी कि उत्तर वैदिक काल में समाज को चार वर्णों में विभाजित किया गया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में। द इंस्टीट्यूशन ऑफ गोत्र अपीयर्ड, गोत्र की संस्था प्रकट हो गई। आश्रम्स और four stage of stages of life were established, आश्रम जीवन के चार चरण अच्छी तरह से स्थापित हो चुके थे। तो अगर वैदिक सोसाइटी और लेटर वैदिक सोसाइटी को आप कंपेयर करोगे तो उत्तर वैदिक काल का जो समाज था उनमें से इसमें क्या चीजें उद्घसित हुई थी, तो आप बताओगे बिल्कुल सही है कि चार वर्ण सिस्टम यानी कि कर्म के जगह पे जन्म के आधार पर वर्ण का डिवीजन किया गया। गोत्र जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट बन गई सोसाइटी की, और जो चार अलग-अलग स्टेजेस थे लाइफ के उसको भी पूर्ण तरीके से स्थापित कर दिया गया। तो क्या आंसर हो जाएगा? D option. Consider the following statement related to the later Vedic people. उत्तर वैदिक काल के लोगों के बारे में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। They majorly used iron weapons and horse drawn chariots. प्रमुख रूप से लोहे के हथियार और घोड़े से तैयार रथों का उपयोग किया जाने लगा, किया गया था उत्तर वैदिक कालों के लोगों के द्वारा। And dishes were made up of painted grey pottery. और जो डिशेस का मतलब जो बर्तन थे, व्यंजन नहीं, जो बर्तन थे उनको किससे बनाया गया था? तो पेंटेड ग्रे पॉटरी के द्वारा। तो कौन सा स्टेटमेंट 35 ऑप्शन का जो है वो आपको क्या मिलेगा? करेक्ट मिलेगा, ये पूछा गया है आपसे। देखो आपको पता है कि 1000 बीसी के आसपास डिस्कवरी की गई आयरन, आयरन की, और यही जो आयरन की डिस्कवरी है वो डिफ्रेंशिएट करता है वैदिक और लेटर वैदिक एजेस को। तो ये दोनों ही स्टेटमेंट क्या हो जाएंगे? ट्रू हो जाएंगे। C is the correct answer, इसको ध्यान रखना है। Consider the following statement related to the later Vedic age religion, ठीक है ना, उत्तर वैदिक काल के धर्म से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। The two outstanding gods Indra and Agni lost their importance, यानी कि उत्तर वैदिक काल में इंद्र और अग्नि ने अपना महत्व खो दिया। They are also the signs of idolatry in the later Vedic times.
उत्तर वैदिक काल में मूर्ति पूजा के संकेत मिलते हैं। Minor gods of Rigvedic period also became prominent such as Rudra and Vishnu. और ऋग्वैदिक काल के जो छोटे देवता हैं वो उत्तर वैदिक काल में प्रमुख हो गए, जैसे रुद्र और विष्णु। ये तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं और पूछा गया है कि उत्तर वैदिक काल का जो धर्म था उनके बारे में इन कथनों में से कौन सा कथन जो है वो बिल्कुल सही है, ये पूछा गया है। आपको पता है कि वैदिक काल में पांच देवताओं की महत्वता थी, कौन कौन सी? तो आपको ध्यान रखना है इंद्र की, अग्नि की, वरुण की और यम की। ये जो देवता थे इंद्र, अग्नि, वरुण और यम, इनकी सबसे अधिक विशेषता थी कहां पे? उत्तर वैदिक काल में। लेकिन वैदिक काल में और लेटर वैदिक काल में इनका पोजीशन जो था वो क्या हो गया? डिक्रीज कर गया। तो पहला स्टेटमेंट भी सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है। तो तीनों ही स्टेटमेंट क्या है मिलेंगे आपको? सही मिलेंगे। इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। Consider the statement related to the cult of sacrifices. बलिदान के पंथ से संबंधित कथनों पर विचार करें। पब्लिक और private sacrifices strictly involve the kings only. सार्वजनिक या निजी बलिदान में केवल राजा ही सम्मिलित होते थे। The sacrificer was known as यजमान, द परफॉर्मर ऑफ यज्ञ। यज्ञकर्ता को यजमान कहा जाता था, जिसे यज्ञ के निष्पादक के रूप में जाना जाता था। ठीक है ना, इसके बारे में आपसे पूछा गया है कि वैदिक काल में जो सेक्रीफाइसेस होती थी, जो पूजा पाठ होती थी, जो यज्ञ और हवन होते थे, इससे संबंधित ये कौन सा कथन जो है बिल्कुल सही है। तो पब्लिक और प्राइवेट यानी कि सार्वजनिक हो या निजी बलिदान हो, उसमें सबसे अधिक इन्वॉल्वमेंट राजा की होती थी, बिल्कुल सही है। और सेक्रीफाइसर को हम लोग यजमान और परफॉर्मर ऑफ यज्ञ मानते थे, बिल्कुल सही है। तो C is the correct answer, absolutely correct. अगला सवाल यह है, which of the following Brahman does speak at length about the ploughing rituals of later Vedic. निम्नलिखित में से कौन सा ब्राह्मण वैदिक युग के अनुष्ठानों के बारे में बताता है? ठीक है ना, ऐतरेय ब्राह्मण, तैत्तिरीय उपनिषद, शतपथ ब्राह्मण या गोपथ ब्राह्मण। यानी कि जो वैदिक काल के अंदर, वैदिक काल में या वैदिक पीरियड में जो सेक्रीफाइसेस परफॉर्म कर किए जाते थे, जो यज्ञ और हवन परफॉर्म किया जाता था, उसके बारे में सबसे बृहद चर्चा किस पर्टिकुलर ब्राह्मण में लिखा गया है? ऐतरेय में, तैत्तिरीय उपनिषद में, शतपथ ब्राह्मण में या फिर गोपथ ब्राह्मण में। शतपथ का मतलब यह हुआ कि इसमें क्या थे? सौ चैप्टर्स थे। इसमें क्या थे? तो आप बताओगे सौ जो हैं वो अध्याय थे। तो शतपथ याद रखना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? C option. Find the wrong match, इनमें से गलत को खोजिए। जो राजसूय यज्ञ है, it conferred the supreme power to the king, यह राजा को सर्वोच्च शक्ति प्रदान करता है। जो अश्वमेध है, It gave absolute power over the territory where the royal horse ran. उस क्षेत्र पर पूर्ण शक्ति को जाहिर करता था जहां जहां से घोड़ा गुजरता था। जो वाजपेयी यज्ञ है, it was a public sacrifice rituals perform by the king, यह राजा द्वारा सार्वजनिक रूप से किया गया यज्ञ अनुष्ठान था। ऑल स्टेटमेंट आर करेक्ट। इसमें से कौन सा रॉन्गली मैच्ड है ये पूछा गया है। देखो, राजसूय यज्ञ जो है वो राजा को सर्वोच्च शक्ति प्रदान करता था, बिल्कुल सही है। जो अश्वमेध है तो उसमें घोड़ा युद्ध कर, यज्ञ करने के बाद जो घोड़ा है उसको खिलों में खुला में छोड़ देते थे और जहां जहां से वो घोड़ा गुजरता था अगर किसी राजा ने उसे पकड़ने की हिम्मत नहीं की तो वो सारा क्षेत्र राजा के अंतर्गत, ये भी सही है। लेकिन वाजपेयी यज्ञ जो है वो राजा अपने, आप कह सकते हो, यौवन को या अपने यूथफुलनेस को इंक्रीज और इनहेंस करने के लिए परफॉर्म करता था। तो जो वाजपेयी यज्ञ है वो राजा द्वारा क्या किया जाने वाला था, तो आप बताओगे खुद के, आप कह सकते हो हेल्थ के डेवलपमेंट के लिए किया जाता था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया है, consider the following statement related to the women of the later Vedic age. उत्तर वैदिक युग की जो महिलाएं हैं इनके बारे में कौन सा कथन आपको बताना है कि सही है। Women were no longer permitted to sit on the sabha, महिलाओं को अब सभा में बैठने की अनुमति नहीं दी गई। Women were considered inferior to men, और महिलाओं को पुरुष से नीचा समझे जाने लगा। इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है about the position of women in the later Vedic period? उत्तर वैदिक काल में जो महिलाएं थी उनके पोजीशन के बारे में अगर पूछा जाए तो कौन सा कथन जो है वो क्या होगा, सही होगा। देखो तो जैसे जैसे हम सभ्यता में आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे सोसाइटी हमारा डेटोरिएट करेगा और स्पेशली जो पोजीशन ऑफ वुमेन है वो बहुत ज्यादा वीक होगी। जो अगर हम वैदिक और लेटर वैदिक पीरियड के वुमेन को कंसिडर करें तो वुमेन का पोजीशन काफी डेटोरिएट किया था और जो सभा और समिति थी इसमें जहां पे महिलाएं पार्टिसिपेट करती थी तो लेटर वैदिक पीरियड में उनको उसमें पार्टिसिपेट किया जाना बंद कर दिया गया, ठीक है ना। और वुमेन का पोजीशन जो है वो काफी ज्यादा डेटोरिएट हो चुका था मेन के तुलना में, इसलिए ये दोनों स्टेटमेंट जो है वो क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। इसको ध्यान रखना है। The later Vedic people were acquainted with what types of pottery, जो उत्तर वैदिक काल के लोग थे वो किस प्रकार के मिट्टी के बर्तनों से परिचित थे। ब्लैक एंड रेड वेयर, काले एवं लाल बर्तन, ब्लैक स्लिप वेयर, काले और जले हुए बर्तन, पेंटेड ग्रे, चित्रित भूरे बर्तन, या ऑल ऑफ द अबव, उपरोक्त सभी। तो जो लेटर वैदिक पीरियड के लोग थे इसमें यह पूछा गया है कि इनको किस तरह की जो मिट्टी के बर्तनों का या मृदभांड, जो पॉटरी का मतलब यहां पे किस चीज से है, तो आप बताओगे मृदभांड से। इसको क्या कहा जाता है, पॉटरी कहा जाता है। तो जो उत्तर वैदिक काल के लोग हैं उनका संबंध किस प्रकार के मृदभांड या पॉटरी से था? Black and red ware, black slipped ware, painted grey ware या ऑल ऑफ द अबव। क्या होगा? तो उपरोक्त सभी। बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने। सो, आप लोगों को सेशन में मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? प्लीज एक बार रिप्लाई करो सभी लोग। All of you enjoying the class? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? अगर कुछ भी दिक्कत है तो मुझे बताओ आप लोग। Which crop did the Vedic people get acquainted with in the Doab regions? जो दोआब है उसके अंदर जो वैदिक लोग थे वो किस प्रकार के फसल से परिचित थे? वीट, राइस, बार्ली या बोथ ए एंड बी? गेहूं, चावल, जौ या डी ऑप्शन है ए और बी दोनों। तो यहां क्या होगा? वीट से भी थे और राइस से भी थे, तो ये दोनों प्रकार के फसलों से वेल एक्वेंटेड थे। सो यू कैन सिंपली से जो वैदिक काल के लोग थे, जो वैदिक पीपल थे, they were well acquainted with the which one? Crops of like wheat as well as the rice, दोनों से एक्वेंटेड थे ये लोग। नेक्स्ट सवाल ये पूछा गया है, कंसिडर द गिवन स्टेटमेंट्स, दिए गए कथनों पर विचार करें। With iron weapons the Vedic people may have defeated the few adversaries that may have faced them in the upper portion of the Doab. ऐसा माना जा सकता है कि लोहे के हथियार के साथ वैदिक लोगों ने कुछ प्रतिद्वंदियों को हराया होगा और यह संघर्ष दोआब के ऊपरी हिस्सों में हुआ होगा। The metal itself is called the Shyam और कृष्ण अयास। धातु को ही हम श्याम या कृष्ण अयस भी कहते हैं। Later Vedic text speak of 6, 8, 12 and even 24 oxen yoked to the plough. जो वैदिक ग्रंथ है उसके अंतर्गत जो हल है उसमें 6, 8, 12 यहां तक कि 24 बैलों के एक साथ जोड़ करके जो, जोतने की बातों को क्या किया गया है, जाहिर किया गया है। तो अगर आपसे पूछा जाए वैदिक काल के बारे में इसमें से कौन सा कथन जो है वो क्या है, सही है, तो आप क्या बताओगे? ये जितने भी कथन दिए गए हैं ये उपरोक्त सभी स्टेटमेंट्स क्या हैं, करेक्ट हैं। तो 43 का आंसर क्या हो जाएगा, तो आप बताओगे डी ऑप्शन। अब एक बार इन सभी को मैच कीजिए आश्रम के अनुसार एज लिमिट्स, मतलब किस आयु सीमा के लोग किस तरह के, देखो चार आश्रम था। सबसे पहला क्या था हमारा, तो आप बताओगे सबसे पहले हमारा ब्रह्मचर्य है, उसके बाद गृहस्थ है, फिर हमारा वानप्रस्थ है, फिर संन्यास है। तो ये जो चार आश्रम थे जीवन के, वो किस एज में हम एंटर करते थे? ब्रह्मचर्य आश्रम बर्थ टू 25 इयर्स, गृहस्थ आश्रम 25 टू 50 इयर्स, वानप्रस्थ आश्रम 50 टू 75 इयर्स, संन्यास आश्रम, और यहाँ पे ऑप्शन है 75 टू 40 इयर्स। अब आपको इसको मैच करना है कि ब्रह्मचर्य आश्रम में हम कब प्रवेश करते थे, ठीक है ना जी, जन्म से 25 साल की आयु तक, 25 से 50 साल की आयु तक, ठीक है ना, 50 से 75 वर्ष की आयु तक या 75 से 100 वर्ष की आयु तक। तो आपको ध्यान रखना है कि जब हम बात करते हैं ब्रह्मचर्य आश्रम की तो ये बर्थ टू 25 होगा, गृहस्थ 25 से 50 होगा, वानप्रस्थ 50 से 75 होगा और संन्यास 75 से 100 होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 1 2 3 4, बिल्कुल सही है, D is the correct answer. अब consider the following pairs. Buddha, Buddha, ये, एक तरफ यहां पे घटनाएं दी गई हैं और दूसरी तरफ उनका सिंबल दिया गया। आपको बताना है कि कौन सा घटनाक्रम बुद्ध के जीवन का उस सिंबल के साथ करेक्टली मैच्ड है। बुद्ध का जो बर्थ है वो सिंबलाइज किया जाता है लोटस और बुल के साथ। जो रिनाउंसिएशन ऑफ गौतम बुद्ध है, यानी कि जो गौतम बुद्ध का घर त्याग है वो सिंबलाइज होता है हॉर्स के साथ। और जो बुद्ध का परिनिर्वाण था, जो उनको, जो उन्होंने शरीर को त्यागा, वो किससे रिप्रेजेंट होता है? तो धर्म चक्र से। तो इसमें से कौन सा पूछा गया है कि जो पेयर है वो करेक्टली मैच्ड है? पहला और दूसरा करेक्टली मैच्ड है, केवल तीसरा करेक्टली मैच्ड है, दूसरा और तीसरा मैच्ड है, या तीनों करेक्टली मैच्ड है, ये पूछा गया है आपसे। फर्स्ट भी सही है, सेकंड भी सही है, तो ए होगा ऑप्शन। जो बुद्धा का परिनिर्वाण है ना, ये किससे सिंबलाइज किया गया है? तो आप क्या बताओगे? स्तूप से। ये किससे होगा? स्तूप से। और जो धर्मचक्र परिवर्तन है ये किसको कहते हैं? सरमन, जो पहला उपदेश था उसको सिंबलाइज करता है ये। ये ध्यान रखना है आप लोगों को। दिघ निकाय, दीपवंश और जातका, ये तीन अलग-अलग बुद्धिस्ट टेक्स्ट हैं। अब पूछा गया है कि इसमें से कौन सा पेयर जो है वो करेक्टली मैच्ड है। दिघ निकाय ये कलेक्शन है dialogues of mostly of Gautam himself, या स्वयं गौतम के अधिकांश संवादों का संग्रह है। दीपवंश ये ओल्डेस्ट हिस्टोरिकल रिकॉर्ड है श्रीलंका का, यह श्रीलंका का सबसे पुराना ऐतिहासिक रिकॉर्ड है। और जातका जो है it deals with the birth stories of Gautam Buddha, या गौतम बुद्ध के पिछले जन्मों से संबंधित कहानियों का संग्रह है। अब आपको बताना है इसका मतलब। हाँ बिल्कुल सही कहा मिहिर राय, परिनिर्वाण या महापरिनिर्वाण का मतलब होता है जब आप मौत को प्राप्त कर लेते हो, when you give up your life, उसको कहा जाता है। ये तीनों करेक्टली मैच्ड हैं, डी होगा आंसर। बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने, जिन्होंने डी आंसर किया है वो लोग बिल्कुल सही हैं। और जितने लोग लाइव हैं सेशन पे, अगर आपको अच्छा लग रहा है सेशन और जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज सेशन को लाइक भी कीजिए और साथ ही साथ सेशन को शेयर भी कर दीजिए। अगला सवाल यह है, which of the following is wrongly matched, इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? Sutta Pitaka, conventional teaching, Vinaya Pitaka, disciplinary code और Abhidhamma Pitaka first connected life story of Buddha. Sutta Pitaka में पारंपरिक शिक्षा है, विनय पिटक में अनुशासनात्मक कोड है, और जो अभिधम्म पिटक है ये बुद्ध से, बुद्ध के जीवन से जुड़ी जो पुरानी कहानियाँ हैं या जो बर्थ स्टोरीज ऑफ बुद्धा है उसके बारे में कहा गया। अभी जस्ट मैंने बताया है कि अगर story of life, story of the life of Buddha की बात करते हैं, अगर बुद्ध के जीवन की बात करते हैं तो ये किसमें लिखा हुआ है, वर्णित है, तो आप बताओगे जातक में। ये किसमें मेंशन है, तो आप क्या बताओगे, जातकाज में। तो अभिधम्म पिटक जो है ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अभिधम्म पिटक में क्या है, तो आप बताओगे फिलोसफिकल एस्पेक्ट है, फिलोसफिकल है ये, ये पूरी तरीके से क्या है, तो आप बताओगे दार्शनिक है। जो बुद्ध के टीचिंग्स हैं उसके ऊपर क्या है, बिल्कुल पीडीएफ मिलेगा, don't worry. Which event of the Gautam Buddha life is depicted by the wheel and deer in Indian art? Gautam Buddha के जीवन की किस घटना को भारतीय कला में पहिया और हिरन द्वारा दर्शाया गया है? ग्रेट डिपार्चर, महान प्रस्थान, एनलाइटमेंट, आत्मज्ञान, फर्स्ट प्रीचिंग, पहला उपदेश या निर्वाण। ये पूछा गया है जो बुद्ध का जीवन है, बुद्ध के जीवन की कौन सी घटना को दर्शाया गया है भारतीय कला में व्हील और डियर के द्वारा, ये पूछा गया है आपसे। देखो जो पहिया है और जो हिरन है ये किसको सिंबलाइज करता है, तो आप क्या बताओगे, फर्स्ट सरमन को, पहला टीचिंग को, जो पहला उपदेश है उसको सिंबलाइज करती है क्या, तो व्हील यानी कि पहिया, और साथ ही साथ क्या चीज, तो आप बताओगे deer. C is the correct answer. चलिए अब एक क्वेश्चन पूछा गया है कि इसमें से कौन सा कथन सही है वर्धमान महावीर से संबंधित। वर्धमान महावीर का जन्म 540 बीसी में हुआ वैशाली के नजदीक, जो कि आइडेंटिकल है with Basra in the district of Vaishali in north Bihar. Vardhaman Mahavir का जन्म 540 ईसा पूर्व वैशाली के पास एक गाँव में हुआ था, जो वैशाली के उत्तर बिहार के जिले में बसहर के समान है। His father was the head of a famous Kshatriya clan and his mother a Licchavi princess. उनके पिता एक प्रसिद्ध क्षत्रिय वंश के प्रमुख थे और उनकी माता लिच्छवी राजकुमारी थी। He propagated his religion for 80 years and his mission took him to Kosal, Magadh, Mithila, Champa, Nepal. उन्होंने अपने धर्म का 80 वर्षों तक प्रचार किया और उनका मिशन उन्हें कोशल, मगध, मिथिला, चंपारण, नेपाल आदि में ले गया। He passed away at the age of 72 in 468 BC at a place called Pavapur near modern Rajgir. आधुनिक राजगीर के पास पावापुर नामक स्थान पर 468 बीसी में 72 वर्ष की आयु में उनका निधन हुआ था। इसमें से कौन सा कथन जो है वो सही है related to the Vardhaman Mahavir?
Please tell me. Font बड़ा है तभी मैंने इसको पढ़ने की कोशिश की है एक एक स्टेटमेंट को, और तभी मैंने आपको कहा है कि आप सुनिए इस चीज को। देखो, ना बी करेक्ट है, ना ए करेक्ट है और ना डी करेक्ट है। आंसर केवल क्या हो जाएगा? सी करेक्ट होगा। बिल्कुल कराया जाएगा पेड कोर्स में, don't worry. Which of the following languages were patronized by the Jainas to preach their doctrines? जैनियों ने अपने सिद्धांतों का प्रचार करने के लिए निम्नलिखित में से किस भाषा का संरक्षण किया था? प्राकृत, संस्कृत, द्रविडियन या पाली? ये बताओ, इनमें से किस भाषा का संरक्षण किया गया था जैन धर्म के तीर्थंकरों के द्वारा अपने डॉक्ट्रिन्स को, अपने सिद्धांतों को आम लोगों तक पहुंचाने के लिए? यह सवाल पूछा गया है आपसे, तो इसका आंसर क्या बताओगे आप लोग? प्राकृत भाषा का, संस्कृत भाषा का, द्रविडियन भाषा का या फिर पाली भाषा का? ये बताओ क्या होगा इसका आंसर। सभी लोग क्विकली रिप्लाई करें मुझे इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो आप बताओगे प्राकृत भाषा का। बिल्कुल सही है। एक बार फिर आप लोग ध्यान रखो कि जो cds ota CAPF 2021 का जो online benchers बाय Exampur के यूट्यूब चैनल पे जो क्लास शेड्यूल है, मंडे टू सैटरडे सुबह आठ बजे daily vocab with Amit sir, Monday to Friday 12 PM maths with Deependra Singh sir, Monday to Friday एक बजे English with Amit Sisodia sir, Monday to Friday दो बजे general science with Zubair Ehsani sir, शाम तीन बजे General Studies प्रैक्टिस सेशन। ये मैं क्वेश्चंस आंसर कराता हूं एमसीक्यू। नहीं भी पचास क्वेश्चन और हैं, अभी रुकिए आप लोग, फिफ्टी क्वेश्चंस और हैं। ये जो शाम तीन बजे का सेशन है प्रैक्टिस सेशन, वो मैं लेता हूं यूट्यूब के ऊपर। शाम चार बजे conceptual class for general studies Kashif sir, शाम सात बजे conceptual English class with Anil Rohila sir, और रात आठ बजे current affairs with Kashif Ansari sir. इसको ध्यान रखना है। अगला सवाल यह है कि Buddhism from India was introduced to which current region by Kashyap Matanga. Kashyap Matanga ने भारत से बौद्ध धर्म की शुरुआत किस वर्तमान क्षेत्र से की थी? China, South East Asia, Sri Lanka या अफ्रीका? यह पूछा गया है आपसे। ये जो बौद्ध धर्म की बात चल रही है उसमें कश्यप मतंग जो हैं उन्होंने बौद्ध धर्म की शुरुआत वर्तमान में कहां से की थी? तो आपको ध्यान रखना है चीन से। कहां से की थी? तो आपको क्या ध्यान रखना है यहां पे? चाइना से। China will be the correct answer. Who among the following presided the third council which was held at Pataliputra under the patronage of Ashoka? निम्नलिखित में से किसने अशोक के संरक्षण में पाटलिपुत्र में आयोजित तीसरी जो बौद्ध संगति थी उसकी अध्यक्षता की थी। जो थर्ड बौद्ध संगति थी उसकी अध्यक्षता सम्राट अशोक के शासनकाल में इनमें से किसके द्वारा किया गया था? महाकश्यप, मोगलीपुत्र तिश, वसुमित्र या फिर ऋषभदेव? ये पूछा गया है। आप क्या बताओगे? जो तीसरी बौद्ध संगति थी अशोक के शासनकाल में, उस बौद्ध संगति की अध्यक्षता इनमें से किसके द्वारा की गई थी? तो आप क्या बताओगे? मोगलीपुत्र तिशा के द्वारा। B is the correct answer. इसको ध्यान रखना है। और जितने लोग लाइव हैं सेशन पे, एक बार सभी लोग सेशन को प्लीज लाइक और शेयर जरूर, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है प्लीज लाइक कीजिए और साथ में शेयर कीजिए सेशन को। Which among the following is not the four noble truths of Buddha? निम्नलिखित में से कौन बुद्ध के चार महान सत्यों में से एक नहीं है? The world is full of suffering, दुनिया दुख से भरी है। Desire is the root cause of suffering, इच्छा दुख का सबसे बड़ा कारण है। Desire is the best way to get the moksha, मोक्ष प्राप्त करने का सर्वोत्तम मार्ग इच्छा होना चाहिए। And sufferings will be removed, दुख को दूर करना होगा। तो ये पूछा जाए, ज्योग्राफी की जो अगली Class है पूजा जी, वो अब नेक्स्ट फ्राइ इसी वीक के फ्राइडे को होगी अब, और वो पूरी तरीके से कॉन्सेप्चुअल Class होगी। जो ज्योग्राफी का सेशन मैं ले रहा हूं पूरी तरीके से कॉन्सेप्चुअल Class, अभी उसमें रिवर सिस्टम चल रही है, फिर मैं फिजिकल डिवीजन्स पढ़ाऊंगा, फिर उसके बाद हम लोग उसके अंदर प्रेशर बेल्ट ओशन करंट्स को पढ़ेंगे, फिर मैं क्लाउड रेनफॉल पढ़ाऊंगा, सॉइल पढ़ाऊंगा, क्लाइमेट पढ़ाऊंगा, एक एक चैप्टर पढ़ाऊंगा बस आप लोगों को, और वो कॉन्सेप्चुअल Class होगी। उसमें बिल्कुल पूरी तरीके से सविंदर सिंह, गोचो क्लियोंग, एनसीईआरटी, उन सभी, आ, उसके बाद आप कह सकते हो मैं कुल्लर ज्योग्राफी इसको कवर कर रहा हूं। हाँ, वो हिंदी बाइलिंगुअल होती है वो, उसमें ध्यान रखिएगा आप लोग। इसमें ध्यान रखिएगा सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। उन्होंने ये कभी नहीं कहा बुद्ध ने कि इच्छा होने से आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हो। उनका ये कहना था कि जो व्यक्ति, उसने कहा कि the world is full of sorrow, संसार दुख से भरा है, इच्छा दुख का सबसे बड़ा कारण है, और अगर इच्छा को हमने कम, अ, अ, कंकर कर लिया तो हम दुख से निजात पा सकते हैं। इसलिए जो सी ऑप्शन है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। In Pali text who among the following is referred to as Nigantha Natputra? Pali ग्रंथों में निम्नलिखित में से किसे निगंठ नटपुत्र के रूप में जाना जाता है? ठीक है ना, गौतम बुद्ध को, महावीर को, पार्श्वनाथ को या ऋषभ देव को। पाली ग्रंथों के अनुसार इनमें से किसे निगंठा नाटापुट्ट के रूप में जाना जाता है? ये एक टाइटल है, ये एक उपाधि है, ये किसको दिया गया है? तो गौतम बुद्ध को दिया गया है, महावीर को दिया गया है, पार्श्वनाथ को दिया गया है या ऋषभ देव को। ध्यान रखिएगा जो ऋषभ देव है ये पहले तीर्थंकर थे, ये जैनियों के पहले तीर्थंकर हैं। जो पार्श्वनाथ हैं, ये आपको ध्यान रखना है कि ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर थे, तेईसवें तीर्थंकर थे, और महावीर जो हैं ये चौबीसवें हैं, और इनके बाद तीर्थंकर की प्रथा समाप्त हो गई। इसका आंसर क्या हो जाएगा? महावीर। अगला सवाल यह है, which among the following statement related to the Satavahana is not correct. अब हम लोग अब दक्षिण भारत के इतिहास में आ चुके हैं। आपको सातवाहनों के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? पहला है कि जो सातवाहन हैं they are identified with Andhra और द पुराणस। सातवाहनों की पहचान पुराणों के अनुसार आज के वर्तमान आंध्र से की जाती है। The Satavahana claimed Brahman descent and followed Brahmanical Vedic tradition. सातवाहनों ने ब्राह्मण वंश का होने का दावा किया और ब्राह्मणवादी वैदिक परंपराओं का पालन किया। Satavahana and Shakas were involved in prolonged conflict. Satavahana और शक लंबे समय तक संघर्ष में शामिल रहे। वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी डिफीटेड शक शासक रुद्रदमन फर्स्ट, और वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी जो ने शक शासक रुद्रदमन प्रथम को क्या किया था? हराया था। अब पूछा गया है कि इसमें से कौन सा कथन जो है वो करेक्ट नहीं है रिलेटेड टू द सातवाहन। सातवाहनों से संबंधित इसमें से कौन सा कथन जो है वो असत्य है। अब एक चीज ध्यान रखना, ये जो वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी है इन्होंने शक शासक रुद्रदमन प्रथम को हराया नहीं था, बल्कि उन्होंने अपने स्थिति को मजबूत करने के लिए, अपने पोजीशन को स्ट्रांग करने के लिए मैट्रिमोनियल अलायंस, यानी कि आप कह सकते हो वैवाहिक संबंधों को स्थापित किया था शक शासक रुद्रदमन प्रथम के साथ। और वशिष्ठ पुत्र सतकर्णी ने रुद्रदमन की जो डॉटर थी उनके साथ क्या किया था? विवाह किया था। इसलिए आपको इसका आंसर क्या ध्यान रखना है? डी ऑप्शन। मैंने इसलिए तो एक्सप्लेन किया है आपको। Consider the following statements related to the material value of Satavahana. सातवाहनों की भौतिक संस्कृति से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। The people of the Deccan were fairly acquainted with the use of iron and agriculture. Deccan के लोग लोहे और कृषि के उपयोग से काफी परिचित थे। Satavahana developed a very advanced rural economy. सातवाहनों ने एक बहुत ही उन्नत ग्रामीण अर्थव्यवस्था विकसित की थी। And they had no contact with the northern India. और सातवाहनों का उत्तर भारत से कोई संपर्क नहीं था। अब पूछा गया है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। केवल पहला और दूसरा, केवल दूसरा और तीसरा, केवल पहला और तीसरा, या जो स-, बाकी सभी स्टेटमेंट्स इसके करेक्ट हैं, ये पूछा गया है। Please go for the answer number, question number 56। 56 का आंसर क्या होगा?
ध्यान रखिएगा, दक्कन के लोग लोहे और कृषि के उपयोग से काफी परिचित थे, बिल्कुल सही है। और Satavahana developed a very advanced rural economy. और इन्होंने, आप ध्यान रखना, पूरे दक्कन में, पूरे साउथ इंडिया में जो रूरल इकोनॉमी है, जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है, उसको विकसित करने में, उसको बेहतर करने में जो सातवाहन शासक थे, इनका सबसे बड़ा रोल था। इसलिए इसका पहला भी सही हो जाएगा और दूसरा भी सही हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन। ये पॉइंट क्लियर है आप लोगों को? और जितने लोग लाइव हैं एक बार लाइक और शेयर कर दो भाई सभी लोग फटाफट, please go for it. Consider the following statement. It was customary for the Satavahana kings to be named after his mother. यह सातवाहन राजाओं की अपनी परंपरा थी कि वो अपने नाम के पीछे अपने माताओं का नाम लगाते थे, यानी कि माताओं के नाम से अपने नाम की शुरुआत करते थे। जो सातवाहन हैं, were the first rulers to make land grants to the Brahmins. और सातवाहनों ने ब्राह्मणों को भूमि अनुवाद अनुदान में देने के परंपरा की क्या की थी, शुरुआत की थी। तो सातवाहनों के बारे में इनमें से कौन सा कथन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है, ये पूछा गया है आपसे। Please go for the answer. सभी लोग इसको फटाफट आंसर कीजिए और जो लोग लाइव हैं सेशन पे एक बार इसको लाइक और शेयर कीजिए और कहीं जाइए मत सेशन छोड़ करके, अभी बहुत सारे क्वेश्चंस मुझे कराने हैं आप लोगों को। सभी लोग इसमें दोनों ही स्टेटमेंट क्या हो जाएंगे, सही हो जाएंगे। अगला सवाल यह है, consider the following statement related to the rule of the Satavahana. सातवाहनों के शासन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। The Satavahana started the practice of granting tax free villages to the Brahmins and Buddhist monks. सातवाहनों ने ब्राह्मण और बौद्ध भिक्षुओं को कर मुक्त गांव देने की प्रथा शुरू की थी। The administration in the rural areas was placed in the hands of Golmika. और ग्रामीण क्षेत्रों का जो प्रशासन है सातवाहन के शासनकाल में ये गाल्मिका या गौलमिका नाम के अधिकारियों के हाथ में रखा गया था। फिफ्टी सेवेंथ का आंसर क्या होगा? क्या दोनों कथन सही हैं, केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है? Please go for the answer. तो आप ध्यान रखोगे कि ये दोनों ही स्टेटमेंट जो है वो क्या है, बिल्कुल करेक्ट हैं। तो C will be the correct answer. Consider the following statement, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Pushyamitra Shunga assassinated Brihadratha while parading the entire Mauryan empire. Pushyamitra Shunga ने पूरे मौर्य सेना की परेड करते हुए बृहद्रथ की हत्या कर दी थी। और जो शुंग राजवंश है उसकी जो राजधानी है वो कहां पे थी, अवंती थी। इसमें से कौन सा कैपिटल, सॉरी, कौन सा जो ऑप्शन है वो सही होगा, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है? आपको ध्यान रखना है कि जो मौर्य राजवंश थी, मौर्य राजवंश के जो अंतिम शासक थे वो बृहद्रथ थे, जिसको कि 185 बीसी में मारा गया उन्हीं के सेनापति पुष्यमित्र शुंग के द्वारा। बिल्कुल सही है। और जो शुंग है इनकी राजधानी अवंती थी, ये ऑप्शन जो है गलत है। शुंग राजवंश ने अपनी राजधानी जो है वो कहां पे बनाई थी? तो मध्य प्रदेश में एक जगह है कौन सा? विदिशा। और विदिशा के साथ साथ इन्होंने मगध पे शासन किया था, तो आपको ध्यान रखना है पाटलिपुत्र। तो इनके दो इंपॉर्टेंट राजधानियां थी, एक तो आपको ध्यान रखना है पाटलिपुत्र एवं दूसरी क्या हो जाएगी तो आप क्या बताओगे? विदिशा। विदिशा। तो पाटलिपुत्र और विदिशा, इसको ध्यान रखना है। तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, तो केवल पहला हो जाएगा इसमें। Consider the following statement related to the Pushyamitra Shunga. Pushyamitra Shunga से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Pushyamitra Shunga destroyed the many stupas of Ashoka. Pushyamitra Shunga ने अशोक द्वारा निर्मित कई स्तूपों को नष्ट कर दिया। Pushyamitra is known to have repelled the Kalinga king Kharavela conquest. Pushyamitra ने कलिंग के राजा खारवेल पर विजय प्राप्त करने के रूप में जाना जाता है। And he has never performed any yajna. और पुष्यमित्र शुंग के द्वारा कोई भी इतिहास में यज्ञ जो है वो परफॉर्म नहीं किया गया था। आपको क्या लगता है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है, कौन कौन सा स्टेटमेंट या कौन कौन से स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल सही है, ये आपको बताना है मुझे। केवल पहला और दूसरा सही है, दूसरा और तीसरा सही है, केवल पहला और तीसरा सही है, या सारे स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हैं? क्या होना चाहिए आंसर 59 का? तो आप ध्यान रखिएगा पहला भी सही है, दूसरा भी सही है, ये स्टेटमेंट गलत है। आपको ध्यान रखना है कि पुष्यमित्र शुंग के, के बारे में अगर बात की जाए तो इन्होंने दो अश्वमेध यज्ञ परफॉर्म किए थे। दो अश्वमेध यज्ञ जो हैं वो परफॉर्म किए थे। He is known to have perform two Ashwamedha yajna, ठीक है ना, इसको ध्यान रखना है आपको। तो इसमें केवल पहले और दूसरा स्टेटमेंट सही है, 59 का ए हो जाएगा। Consider the following statement, the Heliodorus pillar has been found in Ujjain and this pillar is dedicated to god Vasudev और विष्णु। उज्जैन में हेलियोडोरस स्तंभ पाया गया है और यह स्तंभ भगवान वासुदेव यानी कि विष्णु को समर्पित है। Devabhuti Shunga was killed by his own minister Vasudev Kanva. और देवभूति शुंग जो है उसके उन्हीं के मंत्री वासुदेव कण्व ने क्या किया था, मार डाला था। तो 60वें क्वेश्चन का पूछा जा रहा है कि आपका इसमें सही आंसर क्या होगा, ये बताना है आप लोगों को। अब सबसे पहले मैं बता दूं आपको, अगर इस हेलियोडोरस पूरे पिलर की बात की जाए तो ये जो हेलोडेरियस पिलर है इसको एक्सकेवेट, इसकी खोज की गई थी 1877 में, और किसके द्वारा? तो आप बताओगे अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा, अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा। और ये जो हेरिडोरस पिलर है ये आपको कहां पर है? तो आप बताओगे बेस नगर में। कहां पर है ये? बेस नगर, जो कि कहां पे पड़ता है? विदिशा, जो कि एक डिस्ट्रिक्ट है कहां पे? तो आप बताओगे बेस नगर विदिशा मध्य प्रदेश में। और ये समर्पित किसको है? भगवान विष्णु को नहीं, जबकि ये समर्पित किसको है? तो आप बताओगे गरुड़ा को या फिर गरुड़ को। ये ध्यान रखना है। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा, और दूसरा स्टेटमेंट सही है, तो आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन। क्लियर है ये पॉइंट? चलिए आगे अभी 40 क्वेश्चंस और बच रहे हैं। तो परिवर्तन 2.0 जो है इसके अंतर्गत आपको 70 प्लस कोर्सेज ऑफर किए जा रहे हैं एक साल के वैलिडिटी के साथ। इन कोर्सेज को सब्सक्राइब करने के लिए आज ही आप लोग Exampur के मोबाइल ऐप को डाउनलोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर से, और इन कोर्सेज के बारे में विस्तृत जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं nine eight seven three triple one double five two पे, और व्हाट्सएप कर सकते हैं eight double four eight double one six two four five पे। जो परिवर्तन 2.0 है इसमें 70 प्लस कोर्सेज हैं। इसमें सभी डिफेंस के एग्जाम्स को कवर किया जा रहा है। NDA, AFCAT, air force, XY group, CAPF, navy SSR, navy AA, CDS and navy MR. इसके साथ साथ यूपीएसआई, रेलवे, एसएससी, बैंकिंग, टीईटी, इन सभी एग्जाम्स और स्टेट एग्जाम्स को भी कवर किया जा रहा है इसके अंदर। अगला सवाल यह है, who among the following was the founder of the Satavahana dynasty? निम्नलिखित में से सातवाहन राजवंश का संस्थापक कौन था? सिमुक सातवाहन, कृष्ण सातवाहन, सीमा विष्णु या दांती दुर्ग? ये पूछा गया है। जो सातवाहन डायनेस्टी है, अगर पूछा जाए कि इसका संस्थापक इसमें से कौन था, तो आप क्या बताओगे? आप बताइएगा कि एक नाने घाट, सॉरी, नाने घाट इंस्क्रिप्शन है जो हमें बताता है किसके बारे में? सातवाहन वंश के बारे में। और इसमें यह कहा गया है कि 273 ईसा पूर्व 273 बीसी के आसपास जो सिमुक सातवाहन है इनके द्वारा नींव रखी गई थी किस चीज की? सातवाहन राजवंश की। यह ध्यान रखना है आपको। Referring to the Satavahans, an ancient chronic chronicler said the Andhras have 30 forts and a mighty army. The name of this chronicler is which one? सातवाहनों का उल्लेख करते हुए एक प्राचीन इतिहास लेखक ने कहा आंध्र के पास 30 किले और एक शक्तिशाली सेना है। इस इतिहास लेखक का क्या नाम था? प्लीनी, मेगास्थनीज, स्ट्रैबो या फिर Vishakhadatta. So referring to the Satavahana, an ancient Chronicles said that Andhra have thirty forts. ये चर्चा इसमें से किस इतिहासकार ने की है सातवाहन के बारे में, ये पूछा गया है आपसे। प्लिनी ने, मेगास्थनीज ने, स्ट्राबो ने या फिर विशाख दत्त ने। तो आप ध्यान रखना है मेगास्थनीज ने, इसको भूलना नहीं है आप लोगों को। Which of the following was the capital of the Satavahana? इनमें से कौन सा सातवाहनों की राजधानी थी? कांचीपुरम, वातापी, प्रतिष्ठान या नागार्जुना कोंदा? ये बताओ आप लोग। इसमें से पूछा गया है कि जो सातवाहन राजवंश था उन लोगों की राजधानी कहां पे थी, कौन-कौन सी राजधानी थी इनकी। तो आप बताओगे एक तो प्रतिष्ठान था और प्रतिष्ठान के साथ-साथ दूसरा आपको ध्यान रखना है अमरावती। एक प्रतिष्ठान थी और साथ में आपको ध्यान रखना है एंड अमरावती, ये दोनों ध्यान रखना है। अगला सवाल यह है कि which of the following statement is और are incorrect with respect to the Indo Greek rulers during the post Mauryan age. जो उत्तर मौर्य युग था उसके बाद जो भारत यूनानी शासक हैं उनके संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत कथन गलत है? They were the first one to issue the coins that could be clearly attributed to a king. यानी कि जो इंडो ग्रीक शासक थे उनके द्वारा वो पहले ऐसे व्यक्ति थे जिनके द्वारा ऐसे सिक्कों को जारी किया गया जिसमें स्पष्ट रूप से एक राजा को दर्शाया जा सकता था। They were the first to issue the gold coins in India. वे भारत में सोने के सिक्के जारी करने वाले पहले व्यक्ति थे। They contributed to the Gandhara school of architecture. उन्होंने गांधार स्कूल ऑफ आर्किटेक्चर में योगदान दिया। And they were hostile to the local religious traditions. और वो स्थानीय धार्मिक परंपराओं के क्या थे, विरोधी थे। आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन जो है वो इनकरेक्ट है या फिर असत्य है इंडो ग्रीक यानी कि भारत यूनानी शासकों के बारे में जो मौर्य के बाद आए थे, ये पूछा गया है आप लोगों से। Please go for the reply. देखो ये बिल्कुल कहीं सही कथन है कि उन्होंने पहला ऐसा सिक्का जारी किया जिसपे कि राजाओं के चित्र और उनके रूल का ईयर था। सबसे पहले सोने के सिक्के इंडो ग्रीक ने चलाए, उन्हीं के समय में Gandhara school of art flourish हुआ। लेकिन अगर ये कहा जाए कि वो स्थानीय धार्मिक परंपराओं के विरोधी थे, ये गलत है। उन्होंने धर्म, बौद्ध धर्म को क्या किया था, अपनाया था। और इन्हीं का एक सबसे बड़ा शासक था कौन, मिनेंडर, जिनका कि बौद्ध भिक्षु के साथ एक बहुत बड़ा संवाद था जिसको हम मिलिंद पन्नों में कहते हैं, नागसेन के साथ। Many of the Greeks, Kushan and Shaka embraced Buddhism rather than Hinduism. Why? कई यूनानियों, कुषाणों और शक शासकों ने हिंदू धर्म के बजाय बौद्ध धर्म ग्रहण किया, ऐसा क्यों? क्योंकि Buddhism was in the ascendant at that time. उस समय बौद्ध धर्म प्रबल था।
They had renounced the policy of war and violence, उन्होंने युद्ध और हिंसा की नीति को त्याग दिया था। Caste ridden Hinduism did not attract them, जाति ग्रसित जो हिंदू धर्म था उन्हें आकर्षित नहीं कर पाया। And Buddhism provided easier access to Indian society, या बौद्ध धर्म ने भारतीय समाज तक आसानी तक पहुंच प्रदान की थी। तो इसमें से पूछा गया है कि वो कौन सा फैक्टर था जिन्होंने अट्रैक्ट किया या आकर्षित किया ग्रीक, कुषाण और शक शासकों को बौद्ध धर्म को अपनाने के लिए हिंदू धर्म के तुलना में या हिंदू धर्म के कंपैरिजन में। तो इसका क्या आंसर होगा? इट्स द सी ऑप्शन, यानी कि जाति ग्रसित जो हिंदू धर्म है उससे वो बहुत ज्यादा क्या थे, आकर्षित थे। नीलेश कुमार जी पढ़ाई में मन लगाइए, वो लगाना जरूरी है, कहीं और से मन हटाइए, ठीक है ना। मैं समझ सकता हूं कि अभी आप सावन के महीने से गुजर रहे हो, हरियाली पे नजर ज्यादा जा रही होगी आपको, लेकिन अभी क्या है ना कि बेटा अभी उस हरियाली से बाहर निकलो और आपकी हरियाली आपका एग्जाम है, वहां पे फोकस ज्यादा करो। जो प्रैक्टिस ऑफ मिलिट्री गवर्नरशिप है इसे सबसे पहले इंडिया में किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया? सैन्य प्रशासन की प्रथा भारत में पहली बार इनमें से किस शासक के द्वारा शुरू की गई थी? यूनानी यानी कि ग्रीक, शक शासक, पार्थियन शासक या फिर कनव शासक, ये बताइए। ठीक है, हरियाली भी जरूरी है लेकिन समय के साथ। ठीक है, इसमें आंसर क्या हो जाएगा? तो ग्रीक्स, यूनानियों ने। और इन्होंने किस चीज की शुरुआत की थी? तो आप बताओगे क्षत्रप प्रणाली, क्षत्रप प्रणाली, इसको ध्यान रखना है। With reference to the invaders in ancient India, which one of the following is the correct chronological order? प्राचीन भारत में आक्रमणकारियों के संदर्भ में इनमें से कौन सा कालानुक्रम सही है? ग्रीक शक कुषाण, ग्रीक कुषाण शक, शक ग्रीक कुषाण या शक कुषाण ग्रीक। एक याद रखना कोड जीएसपी के, जीएसपी के। सबसे पहले ग्रीक्स आएंगे, यूनानी, इसके बाद शक आएंगे, इसके बाद यहां पर पार्थियंस आएंगे और फिर आपको क्या आ जाएगा? कुषाण आ जाएगा। जीएसपी के ध्यान रखना है, ग्रीक शक पार्थियन कुषाण, तो जीएसके, जीएसके, तो पहला ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। सही है। Who among the following was not a Shaka ruler? निम्नलिखित में से कौन एक शक शासक नहीं था? नहापना, मिहिर भोज, रुद्रदमन या फिर सोडास, ये बताना है आपको। इसमें से शक शासक कौन नहीं थे?
ये बताओ इसमें से शक शासक कौन नहीं था? आपको ध्यान रखना है जो मिहिर भोज हैं, अगर हम लोग बात करते हैं किसकी, मिहिर भोज की, तो आप ध्यान रखिएगा कि जो मिहिर भोज हैं ये शासक थे किस राजवंश के, तो गुर्जरा प्रतिहाराज के, गुर्जरा प्रतिहार वंश इसके शासक थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। अगला सवाल यह है, which Shaka ruler was responsible for important irrigation works in Saurashtra? Saurashtra में महत्वपूर्ण सिंचाई कार्यों के लिए कौन सा शक शासक जिम्मेदार था? सौराष्ट्र जो गुजरात का क्षेत्र है, इसमें सिंचाई कार्यों के लिए कौन सा शक शासक जो है वो जिम्मेदार था? रुद्रदमन, रुद्रसेन, नहापना या उपरोक्त में से कोई भी नहीं। Which of the following ruler was responsible for important irrigational works in Saurashtra region? Rudradaman, Rudrasen, Nahapana या नन ऑफ दीज। तो आपको पता है कि ये काम जो एग्रीकल्चर वर्क्स है वो किसने किया था? रुद्रदमन ने किया था। सिक्सटी नाइन्थ का ए हो जाएगा। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। Shaka were the group of Egyptian nomadic pastoral tribes. जो शक शासक थे मिस्र की खाना बदोश देहाती जनजातियों का एक समूह था। क्या ये स्टेटमेंट सही है? The Chinese invasion force the Shaka rulers to move towards India. चीनी आक्रमण ने शक को भारत की ओर बढ़ने के लिए मजबूर कर दिया। इसमें से आप बताओ कौन सा स्टेटमेंट जो है वो शक शासकों के बारे में बिल्कुल सही है, बिल्कुल करेक्ट है। तो आप एक चीज ध्यान रखिएगा, जो शक शासक हैं ये कहां से आए थे? तो सेंट्रल एशिया से, मध्य एशिया से। तो पहला कथन तो गलत है। और जब ग्रेट वॉल ऑफ चाइना बनाया जा रहा था उस वक्त जो वहां के ट्राइब्स थे उनमें संघर्ष हुआ, जिस कारण से शकों को उस क्षेत्र को छोड़ करके और पलायन करना पड़ा, माइग्रेट करना पड़ा इंडिया की तरफ। तो दूसरा स्टेटमेंट सही है, तो B will be the correct answer. They were not the Aryans. Consider the following statement to the Shaka. Shaka से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। यूनानी लेखक यवनेश्वरा भारत में चस्ताना के शासनकाल में रहते थे। जो यवनेश्वरा ग्रीक राइटर था वो भारत में चस्ताना शासक के समय में रहा करते थे। Rudradaman one construct conducted the repair work of Sudarshan lake at Kathiawar. Rudradaman प्रथम ने काठियावाड़ में सुदर्शन झील की का झील की मरम्मत का काम किया था। रुद्रदमन प्रथम ने इशू किए थे पहला लॉन्ग इंस्क्रिप्शन इन चास्ते संस्कृत। रुद्रदमन प्रथम ने संस्कृत में पहला लंबा शिलालेख जो क्या किया था, निर्गत किया था। तो शक शासक के बारे में कौन सा स्टेटमेंट जो यहां पर है वो बिल्कुल सही है, कौन सा इनकरेक्ट है ये पूछा गया है, कौन सा इनकरेक्ट है, सॉरी कौन सा इनकरेक्ट है ये पूछा गया है।
Please go for the answer. जो पहला स्टेटमेंट है ये क्या हो जाएगा? इनकरेक्ट हो जाएगा। जो यज्ञेश्वर, जो यूनानी लेखक यवनेश्वरा थे, ये किसके दरबार में थे? तो आप बताओगे रुद्रदमन प्रथम के दरबार में, प्रथम के दरबार में। ये ध्यान रखना है आप लोगों को। Consider the following statement related to the Shaka king, जिसका नाम क्या है? पेटिका कुसूलका। पेटिका कुसूलका जो शासक था, शक शासक, उसके बारे में कुछ कथन दिए गए हैं। इस क्वेश्चन को स्किप करो, ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है। हाँ, Fahien's mission to India was, Bharat के लिए फाहियान का मिशन क्या था? To learn about the administrative system of the Gupta king, Gupta राजाओं के प्रशासनिक प्रणाली के बारे में जानना, understand the social position of women during the Gupta period, गुप्त काल के दौरान महिलाओं की सामाजिक स्थिति को समझना, visit the Buddhist institution and to collect copies of Buddhist manuscripts, बौद्ध संस्थाओं का दौरा करना और बौद्ध पांडुलिपियों को की प्रतियों को एकत्रित करना, and to get full knowledge about the condition of peasants during the period of Gupta king, गुप्त राजाओं के काल में किसानों की स्थिति के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त करना। तो फाहियान का जो मिशन था भारत में वो मूल रूप से क्या था, ये पूछा गया है आपको। फाहियान किस मिशन के साथ, किस ऑब्जेक्टिव के साथ भारत आया था? तो आप बताओगे इसका एक ही मिशन था, to visit the Buddhist institution and to collect copies of Buddhist manuscripts. C will be the correct answer. The subject matter of Ajanta paintings were, Ajanta चित्रों के मूल विषय क्या थे? Buddha's life and Bodhisattva, Buddha का जीवन और बोधिसत्व, गरुड़, यक्ष, गंधर्व, अप्सरा, ठीक है ना, एनिमल, बर्ड्स एंड फ्लावर्स, पशु पक्षी और फूल, या उपरोक्त सभी। जो अजंता की पेंटिंग्स है, जो अजंता की चित्रकला है, उसका जो सब्जेक्ट मैटर था, उसके जो मूल विषय थे वो इनमें से क्या-क्या थे, ये पूछा गया है आपसे। क्या जितने भी दिए गए हैं ऑप्शंस में क्या वो सारे विषय थे? देखो जहाँ भी ऑल ऑफ द अबव होना, आप उस ऑप्शन को हमेशा प्रायोरिटी पे रखना। अगर कुछ भी नहीं आ रहा है तो उसको प्रायोरिटी पे रख सकते हो। एक बार जो लोग नए जुड़े हैं सेशन में, प्लीज एक बार सेशन को आप लोग लाइक कर दीजिए और सेशन को शेयर भी कर दीजिए सभी लोग। Which of the following is the correct chronological order of the Gupta rulers? निम्नलिखित में से कौन सा गुप्त शासकों का सही क्रम है? इसको देखिए आप लोग, क्या होना चाहिए इसका आंसर? कुमारगुप्त, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, विक्रमादित्य। कुमारगुप्त, चंद्रगुप्त, विक्रमादित्य, समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, विक्रमादित्य, कुमारगुप्त। समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त, चंद्रगुप्त, विक्रमादित्य। Please tell me.
जितने लोग लाइव हैं प्लीज फटाफट सेशन को लाइक और शेयर कर दो फटाफट सभी बच्चे। अगर सेशन अच्छा लग रहा है बेटा तो प्लीज कीजिए इस चीज को। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन। बिल्कुल सही कहा आप लोगों ने। Consider the following, Varanasi, Kaushambi और Pataliputra. Which of these were the main commercial towns during the Gupta period? गुप्त काल के दौरान मुख्य व्यापारिक शहर इनमें से कौन से थे? वाराणसी, कौशाम्बी, पाटलिपुत्र। ये तीनों थे, केवल वाराणसी और कौशाम्बी थे, ठीक है ना। पहला और तीसरा हो जाएगा या ऑल ऑफ दीज हो जाएंगे। 76 क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? Please tell me the answer everybody. बिल्कुल सही कहा मैंने, क्या कहा, जहां पे ऑल ऑफ द अबव हो, ऑल ऑफ दीज हो, उसके साथ जा सकते हैं हम लोग। मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को सुमेलित करें। विक्रम संवत, शक संवत, गुप्त संवत और काली संवत। तो एक तरफ संवत दिए गए, एक तरफ उसके ईयर्स दिए गए हैं, आपको इसको मैच करना है। Please go for the answer. देखो जो विक्रम, जो विक्रम संवत है ये ध्यान रखना 57 बीसी हो जाएगा, ठीक है। जो शक संवत है वो 78 एडी हो जाएगा। जो गुप्त संवत है वो 320 एडी हो जाएगा। तो 4321, D is the correct answer. Dhanvantari के बारे में पूछा गया है, धन्वंतरी कौन थी? धन्वंतरी कौन थी? A famous general of Chandragupta Maurya, Chandragupta Maurya की प्रसिद्ध जनरल थी ये। और noted physician in the court of Chandragupta Vikramaditya, Chandragupta Vikramaditya के दरबार में एक प्रसिद्ध चिकित्सक। A famous dramatist who lived during the time of Harsha, Harsh के समय एक प्रसिद्ध नाटककार। A musician in the court of Ashoka, Ashoka के दरबार में एक संगीतकार। तो धन्वंतरी इनमें से कौन थी ये पूछा गया है। धन्वंतरी इतिहास में किस लिए फेमस थी ये पूछा गया। तो आप क्या बताओगे? She was a noted physician in the court of Chandragupta Vikramaditya. इसको ध्यान रखना है आपको। Which of the following statements about Chandragupta second और Chandragupta Vikramaditya is not correct? Chandragupta second के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है?
Kalidas and Amar Singh were famous scholars in his court. Kalidas और अमर सिंह उसके दरबार में प्रसिद्ध विद्वान थे। He expanded his empire both through matrimonial alliances and conquest. उसने अपने साम्राज्य का विस्तार वैवाहिक गठजोड़ और विजय दोनों के माध्यम से किया। He married a Naga princess named Kuber Nag. उसने एक नाग राजकुमारी से शादी की जिसका नाम कुबेर नाग था। He married his daughter Prabhavati to an Ahom prince. उसने अपनी बेटी प्रभावती गुप्त का विवाह अहोम के राजकुमार से किया था। इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, यह पूछा गया है आप लोगों से। देखो ध्यान रखना है कि जो डी ऑप्शन है वो इनकरेक्ट है, क्योंकि चंद्रगुप्त की जो बेटी थी प्रभावती गुप्त, इसकी जो शादी है वो ध्यान रखना है आपको वाकाटका, वाकाटकाज, या हम कह सकते हैं वाकाटका के राजा किनके साथ, तो आप बताओगे रुद्रसेन द्वितीय, रुद्रसेन सेकेंड के साथ हुई थी। किसके साथ हुई थी, तो आप बताओगे रुद्रसेन सेकेंड के साथ। In the context of the rule of Gupta and their successors, what is Vishti? King share in the produce of the land. Gupta और उनके उत्तराधिकारियों के शासनकाल के संदर्भ में विष्टि क्या था? भूमि के उपज में राजा का हिस्सा, फोर्स्ड लेबर, जबरन श्रम, इमरजेंसी टैक्सेशन, आपातकालीन कराधान and levied collected by local chiefs, स्थानीय प्रमुखों द्वारा वसूल किया गया कर। तो यहाँ पे जो विष्टि है ये इनमें से क्या है ये बताना है आप लोगों को। Please go for the reply. विष्टि जो है गुप्त काल में क्या चीज थी? जितने लोग लाइव आ चुके हैं एक बार फटाफट लाइक और शेयर हो जाए, फटाफट लाइक और शेयर कर दो। तो क्या हो जाएगा? King share in the produce of the land, भूमि की उपज में राजा का क्या था, ये मूल हिस्सा था। अगला सवाल ये है, Samudragupta of the Gupta dynasty was unique among the Indian Hindu rulers owing to. Gupta वंश का समुद्रगुप्त इनमें से किस कारण भारतीय हिंदू शासकों में अद्वितीय था? His contribution to the revival of Hinduism, Hindu धर्म के पुनरुद्धार में उसका योगदान था। His passion for conquest and empire building, विजय और साम्राज्य निर्माण के लिए उसका जुनून। He founded an empire that lasted over the two centuries, उसने एक ऐसे साम्राज्य की स्थापना की जो दो शताब्दियों तक चला। His patronage of art, specially music and poetry, कला विशेषकर संगीत और कविता का संरक्षण के लिए। ये बताइए वो इनमें से अन्य शासकों में किस चीज के लिए सबसे यूनिक था समुद्रगुप्त? और इसको हम लोग नेपोलियन ऑफ इंडिया भी कहते थे।
इसको नेपोलियन ऑफ इंडिया भी कहा गया Vincent Arthur Smith, V A Smith के द्वारा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? His passion for conquest and empire building. B is the correct answer. एक बार सभी लोग जो लाइव हैं सेशन को लाइक और शेयर कर दो फटाफट, 200 लाइक तो पहुंचा दो आप लोग। Which of the following was और were the reasons for general decline of the foreign trade during the later Gupta period? Select the answer from the codes given below. मतलब उत्तर गुप्ता काल में जो आप कह सकते हो कि जो व्यापार का पतन हुआ उसका प्रमुख कारण क्या था? क्वालिटी ऑफ गुड्स डिक्लाइन, वस्तुओं की गुणवत्ता में गिरावट आई। Arab and Chinese intervention in the trade, व्यापार में अरब और चीनी का हस्तक्षेप बढ़ गया। Decline and fall of the Roman empire, Roman साम्राज्य का पतन और गिरावट। Indian law makers declared it a great sin for the Hindu to travel by sea, भारतीय कानून निर्माताओं ने समुद्र से यात्रा करना हिंदुओं के लिए एक महान पाप घोषित कर दिया। तो इनमें से कौन सा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर माना गया है लेटर वैदिक पीरियड में ट्रेड के डिक्लाइन का? देखो ध्यान रखना, अरब और चाइनीज इंटरवेंशन भी था, decline and fall of Roman empire भी था, और इंडियन लॉ मेकर्स ने जो समुद्र को क्रॉस करना पाप घोषित कर दिया, तो तीनों हो जाएंगे। C will be the correct answer. इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। Which of the following inscription from the Gupta period bears the first historically recorded case of sati? गुप्त काल के निम्नलिखित शिलालेखों में से किस शिलालेख पर सती का पहला साक्ष्य मिलता है? इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन, इलाहाबाद शिलालेख, ईरान इंस्क्रिप्शन, ईरान शिलालेख, जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन, जूनागढ़ शिलालेख, या फिर भिटारी इंस्क्रिप्शन। इनमें से वो कौन सा अभिलेख है जिसमें सबसे पहला साक्ष्य मिलता है भारत में? आप बताओगे सती प्रथा का, तो आप क्या बताओगे? It's the Eran inscription, Eran शिलालेख। और ये कब का है? तो आप बताओगे 510 एडी का। और ये कहां पर है? तो आप बताओगे मध्य प्रदेश में। Eighth, eighth is C. Next question है, according to tradition the Sangams flourished at different places. Which of the following places were associated with the three Sangam? परंपरा के अनुसार अलग-अलग जगहों पर संगमों का विकास हुआ और निम्नलिखित में से कौन सा स्थान तीनों संगमों से जुड़ा हुआ था? मदुरा और कपाटपुरम, मदुरा कपाटपुरम और कावेरीपट्टनम, मदुरा उरयूर और चोलमंडलम, पुहार और मदुरा। उसमें से वो कौन से स्थान हैं जो तीनों ही संगमों से एसोसिएटेड थे? अब हम लोग संगम काल के इतिहास में आए हैं, यहाँ पे संगम से संबंधित सभी प्रश्नों को यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा। तो आप क्या बताओगे, जो मदुरा और कपाटपुरम है, कपाटपुरम ये दो ऐसे स्थल थे जो तीनों ही संगमों से क्या हुआ था, जुड़ा हुआ था। एटी फोर्थ इज ए।
In the Sangam age Uraiyur was important for, Sangam युग में जो उरायूर है ये किस लिए महत्वपूर्ण था? It's being a great centre of spice trade, यह मसाला व्यापार का बड़ा केंद्र था। It was a great centre of cotton trade, यह कपास व्यापार का बड़ा केंद्र था। It's being a great emporium of foreign trade, यह विदेशी व्यापार का एक महान प्रतीक था। It is being a great centre of indigenous trade, यह स्वदेशी व्यापार का एक बड़ा केंद्र था। इसका आंसर क्या होगा एटी फिफ्थ का? उरयूर किस लिए फेमस था यह पूछा गया है। आपको ध्यान रखना है कि उरयूर जो है ये सबसे बड़ा कपास का व्यापार का एक बहुत बड़ा क्या था, केंद्र था। और आपको बता दूं मैं जो उरयूर है ये है कहां पे, तो आप बताओगे तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में। तिरुचिरापल्ली, ये आज का तिरुचिरापल्ली तमिलनाडु में है, ध्यान रखना है। और तमिल में अगर तमिल भाषा की बात करें तो तमिल भाषा में जो उरयूर है या उरायूर है इसका मतलब क्या होता है, तो आप बताओगे रेसिडेंस, या आप कह सकते हो गृह, या हम कह सकते हैं आवास। उरयूर का मतलब आवास होता है। The Sangam literature is a major source of information about the social, economic and political life of the people living in the present day at which area? Sangam साहित्य वर्तमान समय में रहने वाले लोगों के सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक जीवन के बारे में जानकारी का एक प्रमुख स्रोत है। कहां पर? तमिलनाडु में, साउथ एंड वेस्टर्न तमिलनाडु में, south and western Tamil Nadu and parts of Kerala में, coastal parts of Kerala, south Karnataka और नदर्न तमिलनाडु। ये बताओ आप लोग, जो संगम साहित्य है ये एक मेजर सोर्स है, मेजर सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है किस चीज के लिए? Social, economic and political life of the people living in the present day. वर्तमान में ये लोग कहां पे रहते हैं, जिसके सामाजिक, आर्थिक और आप कह सकते हो राजनीतिक जीवन के बारे में जो संगम साहित्य है वो वर्णित करता है। तो आप क्या बताओगे? केरल, दक्षिण कर्नाटक और उत्तरी तमिलनाडु का तटीय भाग। D is the correct answer. Sangam literature is, Sangam साहित्य क्या है? Classical Sanskrit literature patronise by the Guptas, गुप्तकालीन संस्कृत साहित्य गुप्तों द्वारा संरक्षित था। Pali literature dealing with the history of the Buddhist Sangha, Pali साहित्य जो बौद्ध संघ के इतिहास से संबंधित है। Early Tamil literature attributed to the first three centuries of the Christian era, प्रारंभिक तमिल तमिल साहित्य जो कि ईसाई युग की पहली तीन शताब्दियों के लिए महत्वपूर्ण माना गया था। Sanskrit work of Puranic nature dealing with the sanctity of the place where there is confluence of rivers in Prayag, Prayag में नदियों के संगम के स्थान की पवित्रता के साथ काम करने वाले पुराणिक प्रकृति के संस्कृत कार्य। तो संगम साहित्य का संदर्भ इनमें से किससे है, ये पूछा गया है।
संगम साहित्य है क्या? तो आप बताओगे यह एक प्रारंभिक तमिल साहित्य है जो पहले ईसाई ईसा पूर्व की पहली जो तीन शताब्दियां थी उसमें महत्वपूर्ण माना गया है। These are the early Tamil literature which is attributed to the first three centuries of the Christian era. 87th का आंसर सी हो जाएगा। In Tamil the word Sangam means an assembly of what? Tamil में संगम शब्द का अर्थ क्या माना जाता है? पोएट्स एंड स्कॉलर्स, कवि और विद्वान, पोएट्स, ग्रामेरियंस एंड फिलोसफर्स, कवि, व्याकरण का जानकार और दार्शनिक, स्कॉलर्स एंड डिप्लोमेट्स, विद्वान और राजनयिक, पोएट्स एंड आर्टिस्ट, कवि और कलाकार। तो तमिल में संगम का अर्थ क्या होता है यह पूछा गया है। एक बार सभी लोग आंसर करो, तमिल, तमिल वर्ड संगम का मीनिंग क्या होगा? तो आप क्या बताओगे? पोएट्स एंड स्कॉलर, कवि और विद्वान, बिल्कुल सही है। Who among the following is referred to as the president of the first Sangam? निम्नलिखित में से किसे प्रथम संगम का अध्यक्ष कहा जाता है? बृहस्पति, पुलत्स्य, अगस्त या फिर Narad. Who among the following is referred as the president of the first Sangam? Brihaspati, Pulastya, Agastya या फिर नारद। Please tell me. संगम पर हो क्या हो जाएगा? अगस्त हो जाएगा ये। Match the following. Sivaka Chintamani, Mani Mekalai, Silappatikaram और तिरुमुर कटुपडाई। एक तरफ ये संगम टेक्स्ट हैं, संगम के साहित्य की किताबें, और एक तरफ उनके ऑथर हैं। इन बुक्स को उनके ऑथर के साथ आपको क्या करना है? मैच करना है। अब एक चीज ध्यान रखो, शिवक चिंतामणि किसके द्वारा लिखा गया है? तिरुतक देवराय के द्वारा, तिरुतक देवराय, ठीक है। जो मणि मेखलाई है इसको लिखा है किसने? सत्यनार ने। जो शील पद्दीकरम है इसको किसके द्वारा? इलंगो अदीगल। और जो तिमुर कुट्टपुदाई है it is by the Nakkirar. तो आंसर क्या हो जाएगा? B option. The three Sangams were organised under the patronage of kings who belong to the which dynasty? तीनों संगमों का आयोजन जिन राजाओं के संरक्षण में किया गया था वो किस राजवंश के थे? पांड्यवंश, चेरवंश, चोल वंश या फिर पल्लव वंश। ये जो तीन संगमों का आयोजन किया गया, ये तीन संगमों के आयोजन को जो राजाओं ने संरक्षण दिया था, तो ये राजा मूल रूप से किस वंश के थे? पांड्य, चेर, चोल या पल्लव, ये पूछा गया है आपसे। तो आप क्या बताओगे? तो ये पांड्य वंश के थे। कहां से थे? तो पांड्य वंश के थे।
अगला सवाल यह है, which of the following dynasties was not mentioned in the Sangam literature? निम्नलिखित में से किस वंश का संगम साहित्य में उल्लेख नहीं किया गया था? पल्लव वंश में, चोल वंश में, पांड्य वंश में या चेर वंश में? इनमें से पूछा गया है कि कौन सा राजवंश है जिसमें संगीत साहित्य जो है उसका उल्लेख नहीं किया गया था। पल्लव, चेल, चोर, पांड। ये बहुत आसान सवाल है, बताओ फटाफट आप लोग। एक बार सभी लोग सेशन को लाइक और शेयर कर दो बेटो, सब लोग, सभी बच्चे। क्या हो जाएगा? Pallava. Consider the following titles: Gunabhara, Matvilas, Vichitra Charita और Chitrakarpuli. Which of these titles were assumed by the Pallava king Mahendra Varman Pratham? Pallava राजा महेंद्र वर्मन प्रथम ने इनमें से कौन सी उपाधि धारण की थी? गुणभरा की उपाधि, मतविलास की उपाधि, विचित्र चरित की उपाधि या चित्रकार पुरली की उपाधि? मैंने क्या बोला है कि अगर ऑप्शन में डी ऑप्शन हो, ऑल ऑफ द अबव का ऑप्शन हो, तो ऐसे क्वेश्चंस में हम जनरली डी ऑप्शन के साथ आगे चल सकते हैं। तो यहां पे क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी, यानी कि all of these. Consider the following statements. निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Mahendra Varman first introduced structural temples built by soft and rocks. Mahendra Varman प्रथम ने नरम रेत की चट्टानों द्वारा निर्मित संरचनात्मक मंदिरों की शुरुआत की। क्या यह कथन सही है? Rajasimha introduced the rock cut temples. और राजसिम्हा ने पत्थरों को काटकर बनाए जाने वाली मंदिर कला की क्या की थी? तो आपको बताया गया है शुरुआत की थी। तो इसमें कौन सा कथन जो है वो बिल्कुल क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। आपको बता दूं कि जो महेंद्र वर्मन प्रथम है ये बेटे थे किसके? पल्लव शासक सिंह विष्णु के। सिम्हा विष्णु, सिम्हा विष्णु ये संस्थापक थे किसके? तो आप बताओगे पल्लव राजवंश के। और इन्होंने महेंद्र वर्मन वन ने जो मंदिरों की बनाने की कला शुरू की थी उसमें रॉक और रॉक्स और सॉफ्ट रॉक्स के साथ साथ यहां पे वुड को भी यूज किया था, इन्होंने मेटल्स को भी यूज की थी। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि इन्होंने यहां पे वुड, मेटल्स और साथ में मोर्टार, इन सभी का इस्तेमाल किया। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, ठीक है ना, इसको ध्यान रखना है आप लोगों को।
और Rajasimha introduce rock cut temples, ये भी गलत है, तो इसमें डी ऑप्शन हो जाएगा। इसको ध्यान रखना है आप लोगों को। Consider the following statement related to the Narasimha Varman first. He was known as Mamalla, which means a great wrestler. Narasimha Varman प्रथम से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ममल्ला के रूप में जाना जाता था, था जिसका अर्थ है महान पहलवान। He led a naval expedition to Sri Lanka. Lanka जाने के लिए एक नव अभियान का नेतृत्व किया। During his rule Hiuen Tsang visited Kanchipuram. उसके शासनकाल के दौरान वेन सारांग, ह्वेन सांग जो है उसने कांचीपुरम का क्या किया था, तो आप बताओगे दौरा किया था। इसका क्या आंसर होगा बताओ आप लोग फटाफट। नाइन्टी फिफ्थ का आंसर क्या होगा? देखो मैंने कितनी बार कहा है कि अगर ऑल ऑफ द अबव हो तो हम जा सकते हैं उसके साथ। Consider the following statement. The Pallava society was based on Aryan culture. Pallava समाज आर्य संस्कृति पर आधारित था। Vatsyayan who wrote the Nyaya Bhashya was a teacher at the Kanchi University. Vatsyayan जिन्होंने न्याय भाष्य लिखा था कांची विश्वविद्यालय में शिक्षक थे। इसमें से करेक्ट ऑप्शन को चुनना है आपको, ठीक है ना। दोनों स्टेटमेंट सही हैं, केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है, या नन ऑफ दीज होगा, प्लीज बताइए। तो इसका आंसर सी होगा। मैं समझ सकता हूं संगम में दिक्कत है आप लोगों को। फाइंड द करेक्ट मैच, सही सुमेलित करें। उर, सभा और नगरम। उर, सभा और नगरम, ये तीन चीजें पूछी गई हैं आपको। उर क्या था तो आप बताओगे, कहते थे पीजेंट्स को, उर किसान थे, ठीक है ना। इसके बाद जो सभा है वो क्या थी, उसको ब्राह्मण्स अटेंड करते, और नगरम जो है व्यापारी और बनिया को कहते थे, ठीक है ना। तो ए इसका करेक्ट आंसर होगा। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। Pulakeshin second succeeded in getting a submission from Chera Chola and Pandya king, ठीक है ना। जो पुलकेशिन द्वितीय उसने चोल, चेर और पांड्या राजाओं को से उत्तराधिकारी प्राप्त करने में सफलता हासिल की। Pulakeshin second defeated king Harsha of Kannauj and the Pallava king Mahendra Varman. Pulakeshin द्वितीय ने कन्नौज के राजा हर्षवर्धन और पल्लव राजा महेंद्र वर्मन को हराया था। Pulakeshin second also defeated Khusro two the king of Persia. Pulakeshin द्वितीय ने फारस के राजा खुसरो द्वितीय को हराया था। आपको क्या लगता है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल करेक्ट है? नहीं, चूज द इनकरेक्ट है। इनकरेक्ट कौन सा है? इससे पूछा गया है कौन सा इनकरेक्ट है, ये नहीं पूछ रहा है कि कौन सा करेक्ट है, ये पूछ रहा है कि इसमें कौन सा इनकरेक्ट है। Please go for the answer.
Please tell me the right answer. <laughs> Incorrect कौन सा है? इनकरेक्ट कौन सा है ये पूछा गया है। तो तीसरा स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है, तो सी होगा, ये ध्यान रखना है आप लोगों को। क्लियर है? Consider the following statement related to the Chalukyas. Chalukya से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। They minted coins with the cryptograms of temples, lion और boar facing right and the lotus. उन्होंने मंदिरों, सिंह और सुअर के क्रिप्टोग्राम के साथ सिक्कों की शुरुआत की। Their contribution in literature was negligible. और ये जो चालुक्यास थे बादामी के, इनका साहित्य में योगदान जो है वो बिल्कुल नग्न था। तो कौन सा आंसर सही होगा? केवल पहला, केवल दूसरा, दोनों स्टेटमेंट जो है वो सही है, या नन ऑफ दीज? तो आप क्या बताओगे? केवल पहला स्टेटमेंट जो है वो क्या है, सही है। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। The temples under the Chalukyas are a good example of Dravid style of architecture. चालुक्यों के अधीन मंदिर वास्तुकला की द्रविड़ शैली का एक अच्छा उदाहरण है। They built the cave temples during both religious and secular themes. उन्होंने धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष दोनों विषयों को दर्शाते हुए गुफा मंदिरों का निर्माण किया। The temples had beautiful mural paintings. मंदिरों में सुंदर जो थे वो क्या थे, भित्ति चित्र थे। आपको बता दूं मैं कि जो चालुक्य राजवंश हैं उनके समय जो मंदिर बनाया गया वो किस शैली में, तो आप बताओगे बेसरा शैली में। वो जो शैली थी वो क्या थी, तो आप क्या बताओगे, बेसरा शैली थी। तो इसमें एक चीज तो आपको ध्यान रखना है कि पहला स्टेटमेंट जो है वो क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। तीसरा भी इनकरेक्ट है, तो सही क्या है, तो आप केवल बताओगे दूसरा सही है इसका। इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन, सेकेंड वन। तो एक बार बता दूं फिर से मैं आप लोगों को, जो परिवर्तन 2.0 इसमें 70 प्लस कोर्सेज ऑफर की जा रही है एक साल के वैलिडिटी के साथ। आज आप लोग आज ही इन कोर्सेज को अवेल करने के लिए Exampur के मोबाइल ऐप को डाउनलोड कीजिए। इन कोर्सेज रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कॉल कर सकते हो nine eight seven three triple one double five two पे, या व्हाट्सएप कर सकते हो eight double four eight double one six two four five पे। जो परिवर्तन 2.0 है इसमें जो 70 प्लस कोर्सेज में सभी डिफेंस एग्जाम्स को कवर किया गया है, NDA, AFCAT, air force, XY, CAPF, navy SSR, navy AA, CDS और नेवी एमआर। साथ में UPSI, railway, SSC, banking, TT और अदर स्टेट एग्जाम्स को भी कवर किया जा रहा है। अगर आप लोग एयरफोर्स, एक्सवाई ग्रिप, एनडीए और नेवी की तैयारी कर रहे हो तो आज ही Exampur डिफेंस वॉरियर के चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर आप लोग CDS, CAPF, AFCAT और ईपीएफओ की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप लोग सब्सक्राइब कीजिए online benchers बाय Exampur को, ठीक है ना दोस्तों। ये थी आज की session. Thank you so much everybody for attending this class. Love you all, bye bye, take care and have a great evening. बहुत अच्छे से अपना ख्याल रखिए और सभी वाईटी सेशंस जो हम लोगों ने आपको बताया है, इन सभी सेशंस को टाइमली अटेंड किया कीजिए और अपने प्रिपरेशन को बूस्ट कीजिए। हमारा एक ही मकसद है कि एनडीए के इस बार के एग्जाम में, cds के एग्जाम्स में मैक्सिमम टू मैक्सिमम स्कोरिंग के साथ आपको क्वालिफाई कराना। लेकिन ये तभी संभव है, तभी पॉसिबल है जब आप सभी सेशंस को पॉजिटिवली क्या करो, अटेंड करो। Thank you so much guys, love you all, bye bye, take care and have a great evening and great weekend ahead. बहुत अच्छे से अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और इसी तरीके से जुड़े रहिए सभी सेशन के साथ। Thank you so much.